Hello and welcome back to your YouTube channel I will. और जैसा कि आप सभी को मालूम है, हम लोग CSAT के PREVIOUS YEAR QUESTIONS कर रहे थे, जिसमें हम लोगों ने दो लेक्चर्स ले लिए हैं 2013, 2014। अगर अभी तक आपने वो सारे लेक्चर्स नहीं देखे हैं तो पहले जाकर आप उन्हें देखिए, क्योंकि मैंने बहुत सारे बेसिक कंसेप्ट्स हैं जो उसमें बता चुका हूँ। और अगर आपने वो दोनों लेक्चर्स देख लिए हैं तो आप इस सीरीज़ पे कंटिन्यू कीजिए। इसमें हम लोग पूरे जितने भी CSAT के क्वेश्चन आंसर्स आए हैं अभी तक के, वो सारे कंप्लीट कराने की कोशिश करेंगे। और इसी कड़ी में हमारा जो अगला साल होगा वो 2015 होगा। तो चलिए शुरू करते हैं 2015 के जितने भी मैथ, रीजनिंग, इन सब के जितने भी क्वेश्चंस थे वो सारे हम लोग इस लेक्चर में देखने की कोशिश करेंगे। एक से, वन से लेके 80 तक के जितने भी मैथ, रीजनिंग, बस रीडिंग को छोड़ के कंप्रीहेंशन और रीजनिंग जितने भी क्वेश्चंस होंगे वो सारे इस लेक्चर में आपका कंप्लीट हो जाएगा। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहला question, 12 people form a club. 12 people form a club by picking lots. One of them will host a dinner for all in a month. The number of dinner a particular member has to host in 1 year is, देखिए इसमें एक चीज लिखा गया है, क्या लिखा गया है? By picking lots. लॉट्स का मतलब क्या होता है? लॉट्स का मतलब होता है लॉटरी। लॉट्स का मतलब होता है लॉटरी। और लॉटरी में कहीं मैथ हो सकता है? Lottery is equals to luck. Lottery is equals to luck. और लक में कहीं पे भी मैथ हो सकता है क्या? There is no maths involve in luck. ठीक है, लक जहाँ, जहाँ पर भी लक होता है, लॉटरी मतलब लक, आप लॉटरी खेलते हैं, बहुत जन लॉटरी खेलते हैं, रैफल टिकट्स आते हैं, तो उसमें लक होता है और लक में मैथ नहीं होता। तो वही बात बोली गई, बाय पिकिंग लॉट्स। लॉट्स का मतलब ही होता है लॉटरी। बाय पिकिंग लॉट्स का मतलब ही होता है कि लॉटरी पिक कर रहे हैं, और लॉटरी जहाँ पिक कर रहे हैं वहाँ पर कोई मैथ नहीं हो सकता, वहाँ पर कुछ भी नहीं लग सकता है। ठीक है, तो number of dinner a particular member has to host in 1 year is, बहुत सारे लोग क्या करेंगे कि 12 पीपल देखेंगे और वन मंथ, वन ईयर देखेंगे। 1 ईयर मतलब 12 मंथ्स, 12 मंथ्स और 12 पीपल देखेंगे तो दोनों को डिवाइड कर देंगे और 1 लेके आ जाएंगे आंसर। लेकिन ये गलत होगा आंसर, ये आंसर जो होगा ये गलत होगा। इसमें लॉटरी है, ये जो वर्ड है लॉटरी, ये बहुत मैटर करता है, और जब ये मैटर करता है तो इसका मतलब है एक लक आ रहा है, और जहाँ पे लक आ रहा है वहाँ पर मैथ्स नहीं आ सकता। तो जहाँ मैथ्स नहीं आ सकता वहाँ कैन नॉट बी प्रेडिक्टेड होगा, वहाँ पे प्रेडिक्ट नहीं किया जा सकता। बात समझे? चलिए आगे बढ़ते हैं अगला सवाल की तरफ। An automobile owner reduced his monthly petrol consumption when the prices went up. The price consumption relationship is as follows. देखिए ये प्राइस है, ये कंजम्पशन है, ठीक है। If the price goes up to 80 liters, his expected consumption will be, देखिए अब इस टाइप का जो सवाल आता है ना, इसमें बहुत सारे लोग क्या करेंगे, देखो मैं आपको गलतियां बता रहा हूं कि जो लोग गलतियां करते हैं, और अगर आपको ये पता चल गया कि लोग गलतियां कर रहे हैं तो आपको ये समझ में आ जाएगा कि हमारे क्या गलती नहीं करनी है। ठीक है, लोग क्या करेंगे कि इसमें एक पैटर्न खोजने की कोशिश करेंगे कि 40 और 50 के बीच में क्या पैटर्न है, 50 और 60 के बीच में क्या पैटर्न है, 60 और 75 के बीच में क्या पैटर्न है। लेकिन ये हमें नहीं करना है, ये याद रखना, हमें ये नहीं करना है। क्यों? क्योंकि अगर हम ऐसा करने जाएं तो हमें कोई एक सेट पैटर्न नहीं दिखता है कि ये दोनों के बीच में हाफ का रिलेशन है, इन दोनों के बीच में हाफ का या वन बाई फोर का रिलेशन, कोई रिलेशन में एक स्टैब्लिश्ड रिलेशन हमें नहीं दिखता है, क्योंकि इन दोनों के बीच में कितना है, वन बाई फोर का रिलेशन है, इन दोनों के बीच में कितना है, इन दोनों के बीच में वन बाई फाइव का रिलेशन है, इन दोनों के बीच में कितना है, वन बाई फोर का रिलेशन है। तो कोई स्टैब्लिश और फिक्स्ड पैटर्न हमें नहीं दिखता है, बात समझ में। लेकिन एक चीज़ याद रखना कि कोई भी अगर ओनर है, कोई भी अगर ओनर होता है तो उसका बजट, उसका जो बजट होता है वो फिक्स होता है। मान अब जैसे हम लोगों ने इस बार बजट देखा होगा, फेब में जो बजट आया था वो भी आपने देखा होगा, उसमें बजट ढंग से पढ़ना, देखो ऑफ द टॉपिक जाके बता रहा हूँ, लेकिन जो हर साल का जो बजट होता है और इकोनॉमिक सर्वे होता है उसको ढंग से पढ़ना, ठीक है। चलो let's back, let's get back to the own topic. जो बजट होता है किसी भी पर्सन का, वो बजट हमेशा कांस्टेंट रहेगा। बजट कांस्टेंट रहेगा मतलब कि जो मंथली कंजम्पशन है और जो प्राइस है, प्राइस चाहे कितना भी बढ़ जाए या कंजम्पशन चाहे कितना भी घट जाए, लेकिन जो बजट दिया गया है पेट्रोल के लिए वो हमेशा कांस्टेंट रहेगा। और बजट कितना है देखो, सिक्सटी इंटू फोर्टी कितना होता है, twenty four hundred, fifty into forty eight कितना होता है, वो भी ट्वेंटी फोर हंड्रेड होता है। सिक्सटी इंटू फोर्टी कितना होता है, twenty four hundred, seventy five into thirty two कितना होता है, ट्वेंटी फोर हंड्रेड। तो ट्वेंटी फोर हंड्रेड आपका पेट्रोल का बजट है। ये, ये चीज़ देख लो, इन दोनों को मल्टीप्लाई करेंगे तो ट्वेंटी फोर हंड्रेड ही आएगा, इन दोनों को करेंगे ट्वेंटी फोर, इन दोनों को करेंगे तब भी ट्वेंटी फोर, और इन दोनों को करेंगे तब भी ट्वेंटी फोर ही आएगा। तो ट्वेंटी फोर हंड्रेड जो है वो आपका बजट दे दिया गया है। अब चाहे पेट्रोल का प्राइस कितना भी बढ़े या कितना भी घटे, आप चौबीस सौ से ज़्यादा खर्चा नहीं कर सकते हैं, कोई भी पर्सन नहीं कर सकता, ठीक है। और जो चौबीस सौ से ज़्यादा नहीं कर सकता, चौबीस सौ ही आपका बजट है, तो अस्सी लीटर हो जाएगा तब कितना होगा, चौबीस सौ को अस्सी से डिवाइड कर दीजिए, कितना हो जाएगा, थर्टी हो जाएगा, थर्टी हो जाएगा तो आंसर कितना हो जाएगा, एक्स जो लीटर्स में कंजम्पशन कितना हो जाएगा वो हो जाएगा थर्टी, थर्टी लीटर्स ही आप खरीद सकते हैं। आपके पास चौबीस सौ रुपये हैं, आपका अस्सी रुपये प्राइस पड़ गया है, तो आप कितना खरीद सकते हो, तीस लीटर ही खरीद सकते हो। बात समझे, बहुत सिंपल तरीके से समझा रहा हूँ, ठीक है। चलो आगे बढ़ते हैं, अगला सवाल। ये एक पैटर्न का क्वेश्चन है और जहां पैटर्न का क्वेश्चन होता है वहां पर आप एक चीज़ इंश्योर कीजिएगा कि आपको क्लॉकवाइज और एंटी क्लॉकवाइज पता हो, ठीक है। और अगर आपको ये पता है तो आप बहुत ईजिली कर लोगे, ठीक है। देखो इस क्वेश्चन में क्या है कि सबसे पहले हम लोग देखते हैं किसको, ट्रायंगल को देखते हैं। सबसे पहले हम लोग देखेंगे ट्रायंगल को। ट्रायंगल जो है पहला, पहला बॉक्स, ये पहला बॉक्स, ये सेकंड बॉक्स, ये थर्ड बॉक्स, ये फोर्थ बॉक्स, ठीक है, और ये फिफ्थ बॉक्स है, ठीक है। फर्स्ट बॉक्स से लेके सेकंड बॉक्स में जब ट्रायंगल जा रहा है तो वो कैसे जा रहा है, वो ऐसे जा रहा है, देन ऐसे जा रहा है, देन ऐसे जा रहा है, कैसे ऐसे, फिर ऊपर देख लो, सेकंड, सेकंड में ऐसे गया, थर्ड में ऊपर गया, मतलब ये इस टाइप का पैटर्न फॉलो कर रहा है। तो फोर्थ के बाद जो फिफ्थ जाएगा वो उसमें कैसे जाएगा, ये ऊपर जाएगा। बिल्कुल यहाँ पर एक चीज़ पता चल गई कि ये जो ट्रायंगल है ये ऊपर जा रहा है। लेकिन एक चीज़ आप और नोटिस करो, क्या कि ट्रायंगल जो है एक पोजीशन से जब दूसरे पोजीशन में जा रहा है तो अप, अपना इन्वर्स हो जा रहा है। इन्वर्स मतलब उल्टा हो जा रहा है। देखो ट्रायंगल पहले सीधा था, ऊपर की तरफ ट्रायंगल था, लेकिन जैसे ही यहाँ पर गया ट्रायंगल कैसा हो गया, नीचे की तरफ हो गया, ठीक है। फिर जैसे ही नीचे से जैसे अगले बॉक्स में गया, इस बॉक्स में गया, तो देखिए ट्रायंगल जो था यहाँ से ऊपर की तरफ हो गया, मतलब ये स्ट्रेट हो गया। अगेन फिर वो उल्टा हो गया, तो अगला जो जाएगा उसमें क्या होगा, ट्रायंगल ऊपर की तरफ होगा। बात समझ में आई? यहाँ से जब जाएगा तो वो ऊपर की तरफ होगा, और कहाँ पर होगा, ऊपर में होगा। क्यों? क्योंकि अगला बॉक्स, अगला जो पैटर्न है वो ऊपर की तरफ बन रहा है। समझ में आई? देखो कैसे पैटर्न बन रहा है, ऐसे गया, फिर ऐसे गया, फिर ऐसे गया, फिर अब जो नेक्स्ट जा रहा है यहाँ से ऊपर जाएगा इस जगह से, तो वो ऊपर ही जाएगा, और तो ऊपर जाएगा तो यहाँ पर जाएगा, और इसका ऑपोजिट हो जाएगा, इसका ऑपोजिट कितना हो जाएगा, सीधा हो जाएगा, ठीक है। इसके बाद ये बात आपको समझ में आ गई। अब आप देखो ट्रायंगल किस पोजीशन में ऐसे आ रहा है। देखो पूरे ऑप्शन में किस पोजीशन में ट्रायंगल ऊपर की तरफ आ रहा है। देखो एक ए में आ रहा है और एक बी में आ रहा है, यहाँ पर तो हो ही नहीं सकता, अगेन इस पोजीशन में भी नहीं हो सकता, तो दोनों नहीं होंगे। अब इन दोनों में से कोई एक होगा, ये बात समझ में आ गई। अब एक चीज देखो, ये ब्लैक डॉट को देखो, ये जो ब्लैक डॉट है, ब्लैक डॉट किस तरीके से मूव कर रहा है। ब्लैक डॉट पहले ऐसे जा रहा है, देन अगेन ऐसे जा रहा है, फिर उसके बाद ऐसे जा रहा है। देखो ये यहाँ से यहाँ आया, फिर यहाँ से ऊपर गया, फिर ऊपर से इधर गया। अब जो नेक्स्ट पोजीशन आएगा वो कैसा होगा, वो नीचे की तरफ होगा। ब्लैक डॉट यहाँ से नीचे की तरफ जाएगा, मतलब यहाँ पर कहीं पे ब्लैक डॉट होगा। बात समझ में आई? यहाँ पर ब्लैक डॉट ए में या बी में से किसमें है, ए में है। आपको पता चल गया कि आंसर क्या होगा, वो होगा ए। बात समझ में आई? ये जो ब्लैक डॉट है वो एंटी क्लॉकवाइज घूम रहा है, ठीक है, क्लॉकवाइज नहीं, क्लॉकवाइज ऐसे घूमता है, एंटी क्लॉकवाइज घूम रहा है। तो यहाँ से जब हम एंटी क्लॉकवाइज घुमाएंगे, फोर्थ पोजीशन से जब हम एंटी क्लॉकवाइज घुमाएंगे तो वो डाउन में आएगा, और डाउन में आएगा तो फिफ्थ पोजीशन में वो डाउन होगा और जो ट्रायंगल होगा वो ऊपर होगा। ये बात समझ में आई? और ये देखो ये दोनों सेटिस्फाई, ये क्वेश्चन, ये जो आंसर है ये दोनों इक्वेशन, दोनों कंडीशन को सेटिस्फाई कर रहा है। बात समझ में आई? चलो आगे बढ़ते हैं अगला सवाल की तरफ, ठीक है। ट्वेल्थ नंबर सवाल, ट्वेल्थ नंबर सवाल क्या कहता है? ट्वेल्व नंबर सवाल कहता है कि इसमें हम लोग को मिसिंग नंबर पता करना है, ठीक है, मिसिंग नंबर पता करना है। चलो देखते हैं। थ्री और सिक्स, एट और फिफ्टी सिक्स, टेन और नाइन, टू और वन, समथिंग और ट्वेंटी, वन और जीरो। कुछ पता चल रहा है, कुछ पता चल रहा है, नहीं पता चल रहा है। देखो अब इसके बाद देखो थ्री और सिक्स किसी तरीके से रिलेटेड है, हाँ सर रिलेटेड है। किस तरीके से? या तो प्लस थ्री कर दीजिए तो सिक्स आएगा, या इंटू टू कर दीजिए तो सिक्स आएगा। बात समझ में आई? एट और फिफ्टी सिक्स किसी तरीके से रिलेटेड है, हाँ सर एट इंटू सेवन फिफ्टी सिक्स होता है, ये बात हमें पता है कि थ्री इंटू टू सिक्स होता है, एट इंटू सेवन फिफ्टी सिक्स होता है, टेन इंटू नाइन जो होता है वो नाइन्टी होता है, टू इंटू वन जो होता है वो टू होता है, समथिंग को हटाई दो, वन इंटू जीरो जो होता है वो जीरो होता है। बात समझ में आई? तो थ्री इंटू टू Eight into seven, ten into nine, two into one. कुछ आपको समझ में आ रहा है इन सबको चीज़ों को देख के? कुछ आपको समझ में आ रहा है? हाँ, क्या कि जो ये वाले नंबर्स हैं, ये वाले जो नंबर्स हैं वो इस वाले नंबर से एक कम है, मतलब थ्री से एक कम किया तो कितना हुआ, टू हुआ, और टू से मल्टीप्लाई किया तो सिक्स आ गया। एट से वन कम, एट से वन माइनस किया तो कितना हुआ, सेवन हुआ, और सेवन एट इंटू सेवन जा फिफ्टी सिक्स, बिल्कुल। टेन से वन माइनस किया तो नाइन हुआ, ten into nine equals to ninety. Two से वन माइनस किया तो टू हुआ, तो इस तरीके से वन से अगर वन माइनस किया तो जीरो हुआ, और one into zero equals to zero. बात समझ में आई? तो हमें ये चीज़ देखनी है कि एक नंबर और उससे एक नंबर कम, मतलब x into x minus one is equals to twenty होना चाहिए। ये बात समझ में, अगर आपको सिंपल सिंपल अगर आपको थोड़ा बहुत मैथ्स पता होगा तो आपको ये पता होगा कि फाइव फोर ज़ा ट्वेंटी होता है, five into four equals to twenty, तो आंसर आपका फाइव हो जाएगा अगर आपको मोटा मोटा पता है तो। और अगर आपको ये भी नहीं पता है कि सर हम कैसे पता करें कि फाइव, फाइव ही होगा, तो उसके लिए भी मैं आपको एक सोल्यूशन बता देता हूँ। देखो, अगर आपको फाइव इंटू फोर पता है तो आपके ट्वेंटी सेकेंड्स कम हो जाएंगे, वरना आपको इस इक्वेशन को सॉल्व करना पड़ेगा, x into x minus one is equals to twenty, इस इक्वेशन को सॉल्व करना पड़ेगा। इस इक्वेशन को कैसे सॉल्व किया जाएगा, तो x square minus x, x square minus x minus twenty is equals to zero. ये बात समझ में आई? हाँ सर, ये बात समझ में आ गई। X, x square minus x minus twenty equals to zero. अब एक्स, आ, एक्स उसके बाद और क्या कर सकते हैं, x square minus five x minus x को किस तरीके से लिख सकते हैं, minus x plus four x लिख सकते हैं, minus twenty equals to zero. इन दोनों को प्लस माइनस करेंगे तब भी एक्स आएगा, जी बिल्कुल सर आएगा। अब इन दोनों में से कॉमन क्या लेंगे, एक्स लेंगे, x minus five plus four x minus five equals to zero. तो x is equals to minus four और x is equals to five, इन दोनों में से कोई एक इक्वेशन होगा। और जैसा कि हमें मालूम है कि माइनस फोर और माइनस फाइव तो हम कर नहीं सकते, तो प्लस फाइव ही होगा आंसर, तो आंसर क्या हो जाएगा, फाइव। ठीक है, बात समझ में आई। इस तरीके से आप इक्वेशन को सॉल्व कर सकते हैं, वरना अगर आपको फाइव इंटू फोर पता है तो आप बहुत जल्दी इस, इस क्वेश्चन को सॉल्व कर लेंगे। चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। ठीक है, देखते हैं अगला क्वेश्चन क्या है। What is the missing number x in the series. अब एक्स पता करना है इन द सीरीज, ठीक है, ओके डन, एक्स हमें पता करना है। तो देखो क्या क्या है, सेवन और एक्स के बीच में क्या रिलेशन है आपको पता है, नहीं पता है। एक्स और ट्वेंटी वन के बीच में क्या रिलेशन आपको पता है, नहीं पता है। ओके सर, हमें ये नहीं पता है, लेकिन आपको ये जरूर पता है कि ट्वेंटी वन और थर्टी वन के बीच में कितना का डिफरेंस है, वो टेन का डिफरेंस है। ओके सर, थर्टी वन और फोर्टी थ्री के बीच में कितना का डिफरेंस है, ट्वेल्व का डिफरेंस है। मतलब अगर हम यहाँ पर इन दोनों के बीच में एट का, एट का डिफरेंस और इन दोनों के बीच में सिक्स का डिफरेंस अगर हम लोग स्टैब्लिश कर दें, मान लो सेवन है, एक्स है, ट्वेंटी वन है, थर्टी वन है और फोर्टी थ्री है, ओके, इन दोनों के बीच में ट्वेल्व का डिफरेंस, इन दोनों के बीच में टेन का डिफरेंस, इन दोनों के बीच में अगर हम लोग सिक्स का डिफरेंस अगर स्टैब्लिश कर देते हैं, एक्स और ट्वेंटी वन के बीच में सिक्स का डिफरेंस अगर हम लोग स्टैब्लिश कर देते हैं, तो हमारा इस साइड से और इन दोनों के बीच में अगर नहीं सॉरी यहाँ पर 8 का डिफरेंस और यहाँ पे 6 का डिफरेंस अगर हम लोग स्टैब्लिश कर देते हैं, इन दोनों के बीच में 8 का डिफरेंस और इन दोनों के बीच में 6 का डिफरेंस अगर हम लोग स्टैब्लिश कर देते हैं तो हमारा पूरा इक्वेशन बन जाएगा। जी बिल्कुल सर बन जाएगा। तो सेवन प्लस सिक्स कितना होता है? थर्टीन होता है। और थर्टीन प्लस एट कितना होता है? वो ट्वेंटी वन होता है। तो थर्टीन प्लस एट ट्वेंटी वन होता है और सेवन प्लस सिक्स जो होता है वो आपका थर्टीन होता है। तो आपका ये इक्वेशन तो बन जा रहा है। कैसे बन जा रहा है? देखो मैं आपको बताता हूँ। अगर हम सेवन ले, थर्टीन ले, ट्वेंटी वन ले, थर्टी वन ले और फोर्टी थ्री ले, तो इन दोनों के बीच में कितना का डिफरेंस? सिक्स का डिफरेंस। इन दोनों के बीच में एट का डिफरेंस, इन दोनों के बीच में टेन का डिफरेंस, इन दोनों के बीच में ट्वेल्व का डिफरेंस, मतलब दोनों में दो दो मार्क्स, दो दो नंबर्स जो हैं वो बढ़ रहे हैं। ठीक है, तो इस तरीके से आपका आंसर क्या हो जाएगा? थर्टीन हो जाएगा। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? सी थर्टीन। बात समझ में आई? इसका आंसर आपको पता है बी ए दैट इज फाइव, इसका आंसर सी। चलो आगे बढ़ते हैं, अगला सवाल फोर्टीन नंबर सवाल। Four cardboard pieces of specific shape are shown in the figure. ठीक है, ओके डन। अब इसमें से, इस फिगर से, इनमें से कौन सा इमेज बन सकता है? इस फिगर से, इन फिगर्स को अगर रीअरेंज करें, इस फिगर को अगर हम लोग इधर उधर करें तो कौन सा फिगर बन सकता है? ए बी सी डी में से कौन सा फिगर बन सकता है? देखो सबसे पहले हम लोग देखते हैं ए, क्या ए बन सकता है? क्या नहीं बन सकता। क्यों नहीं बन सकता? क्योंकि देखो ये जो है ना, ये थोड़ा स्लैंट है, इस तरीके से आ रहा है। ये वाला जो इमेज है वो कुछ इस तरीके से आ रहा है, बात समझ में? तो इस तरीके का जो इमेज है, ऐसे हमारा तो कोई भी एंगल नहीं बन रहा। हमारा कैसा एंगल है? ऐसा एंगल है, एकदम स्ट्रेट स्ट्रेट है। ठीक है, हमारा यहाँ पर नाइन्टी डिग्री है, लेकिन यहाँ पर नाइन्टी डिग्री नहीं है। बात समझ में आई? तो हमारे पास अगर नाइन्टी डिग्री नहीं है और यहाँ पर नाइन्टी डिग्री आ रहा है तो हमें ये इमेज तो बन नहीं सकता, तो इसको हटा दिया जाए। अगेन दिस बी में तो ये ट्रेपीजियम बन रहा है, ये तो बिल्कुल ही नहीं है, ये तो बिल्कुल ही नहीं है, क्योंकि हमारे पास ट्रेपीजियम नाम का तो कोई शेप है ही नहीं। ठीक है, अगेन सी, सी में सेम प्रॉब्लम आ रहा है कि देखो यहाँ पर नाइन्टी डिग्री थोड़ी बन रहा है, तो ये भी नहीं हो सकता। ठीक है, डी में देखो ये नाइन्टी डिग्री बन रहा है, जी बिल्कुल, ये दोनों ट्रायंगल्स जो हैं ये आपको यहाँ पर दिख रहे हैं, ये फर्स्ट ट्रायंगल, ये यहाँ पर फर्स्ट ट्रायंगल, ये सेकंड ट्रायंगल, यहाँ पर सेकंड ट्रायंगल, जी बिल्कुल, और ये थर्ड और ये थर्ड, तो ये थर्ड और ये, ये थर्ड और ये थर्ड, एंड देन ये फोर्थ, देन ये फोर्थ, तो आपको ये पूरा इमेज बन रहा है। तो आपका आंसर क्या हो जाएगा? डी हो जाएगा। बात समझ में आई? तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? डी हो जाएगा। ठीक है, चलो आगे बढ़ते हैं, अगला सवाल की तरफ देखते हैं। फिफ्टीन नंबर सवाल, in a test a candidate attempted only eight questions and obtained fifty marks in each of the question. ठीक है, कोई भी एक टेस्ट है, उसमें आठ क्वेश्चंस एक बंदे ने अटेम्प्ट किए हैं और उसमें से पचास मार्क्स लेके आया हर एक क्वेश्चन में। मान लो एक क्वेश्चन दस मार्क्स का है, ठीक है, तो पचास परसेंट कितना हो जाएगा? पाँच मार्क्स। ठीक है, एक क्वेश्चन का अगर हम मार्क्स मान लेते हैं, वन क्वेश्चन का मार्क्स जो है वो है आपका टेन, ठीक है, टेन मार्क्स। ठीक है, और उसने फिफ्टी मार्क्स लेके आए हैं हर एक क्वेश्चन में। टोटल उसने कितने क्वेश्चन अटेम्प्ट किए? एट क्वेश्चन अटेम्प्ट किए हैं और उसमें फिफ्टी मार्क्स लेके आए, मतलब पाँच मार्क्स लेके आए, तो एट इंटू फाइव मार्क्स, तो टोटल मार्क्स वो कितने लेके आया? फोर्टी मार्क्स लेके आया है। और जो फोर्टी मार्क्स है If he obtained a total 40% in the test, ये जो 40 मार्क्स है वो 40% of the total marks in the test के बराबर है, मतलब 40 marks 40% ऑफ द टेस्ट के मार्क्स के बराबर है, टेक्स्ट मार्क्स मतलब टोटल मार्क्स के बराबर है, टेस्ट मार्क्स मतलब टोटल मार्क्स, ठीक है, टेस्ट मार्क्स मतलब टोटल मार्क्स। तो 100% of total marks is equals to कितना, 100% इज इक्वल्स टू 100 मार्क्स, जी बिल्कुल 100 मार्क्स का वो टोटल टेस्ट है। तो 100% ऑफ टोटल मार्क्स का मतलब क्या होता है कि टोटल टेस्ट कितने मार्क्स का है, तो टोटल टेस्ट कितने मार्क्स का है, 100 मार्क्स का है। एक क्वेश्चन कितने मार्क्स का है, 10 मार्क्स का है। अब क्वेश्चन क्या पूछा है कि how many questions were there in the test, कितने क्वेश्चंस थे टेस्ट में। अगर आपको पता है कि टोटल मार्क्स कितना है, 100 है, एक क्वेश्चन कितने मार्क्स का है, 10 मार्क्स का है, तो टोटल नंबर ऑफ क्वेश्चंस कितने हो जाएंगे, दोनों को डिवाइड कर देंगे तो कितने हो जाएंगे, 10। तो 10 क्वेश्चंस टोटल है, जी बिल्कुल 10 क्वेश्चंस टोटल है, जिसमें से उसने 8 क्वेश्चंस अटेम्प्ट किए हैं। 8 क्वेश्चंस अटेम्प्ट करने के बाद उसने हर एक क्वेश्चन में चा-, 5 मार्क्स लेके आए हैं, तो 8 इंटू पाँच इज इक्वल्स टू 40 मार्क्स, वो 40 मार्क्स लेके आए और 40 मार्क्स जो है वो 40% है टोटल टेस्ट मार्क्स के। जी बिल्कुल सारा इक्वेशन आपका सारा चीज़ इससे सॉल्व हो जा रहा है। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, उसका आंसर हो जाएगा बी, दैट इज 10। कितने क्वेश्चंस थे, दैट इज दस, 10 क्वेश्चंस थे टोटल, ये याद रखना, ठीक है। चलो आगे बढ़ते हैं। अगर आपको ये क्वेश्चन समझ में नहीं आया, ठीक है, या कोई भी क्वेश्चन आपको समझ में नहीं आया तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में लिख देना, मैं कोशिश करूंगा कि अगली बार जब मैं ये पढ़ाऊं, जब भी एक नया CSAT का लेक्चर लूं या कोई भी लेक्चर लूं, अगर आपके डाउट्स आते हैं तो मैं पहले उनको सॉल्व करूंगा कि लोगों ने ये ये डाउट्स पूछे थे, मैं उनको सॉल्व करूंगा। अगर आपको डाउट आता है तो कमेंट सेक्शन में ज़रूर बता देना। चलो आगे बढ़ते हैं अगला सवाल की तरफ। A father is 9 time as old as his son and mother is 8 time as old as his son. मान लो सन का एज एक्स है तो फादर का एज कितना हो जाएगा, फादर का एज हो जाएगा नाइन एक्स, नाइन टाइम। मदर का एज कितना हो जाएगा, मदर का एज एट एक्स, क्योंकि 8 टाइम्स, ठीक है। और सन का एज है, son's age is equals to x, ठीक है, okay done. The sum of father mother age is 51, तो इन दोनों को अगर हम ऐड करते हैं तो कितना आ जाता है सेवनटीन एक्स, और वो कितना बताया 51 years, that is 51 years, seventeen x is equals to 51 years. तो हमें पता करना है कि what is the age of son, हमें एक्स निकालना है, तो एक्स इज इक्वल्स टू 3, क्यों 51 डिवाइडेड बाई 17 इज इक्वल्स टू 3, तो 3 ईयर्स आपका एज हो जाएगा। बात समझ आई? तो आंसर क्या हो जाएगा डी। बहुत ईजी सवाल। आगे बढ़ते हैं अगला सवाल की तरफ देखते हैं। 4 person A B C D consist of 2 married couples. देखो ए बी सी डी है consisting of 2 married couples, देखो 2 मैरिड कपल्स है, ठीक है। एक चीज है क्या, पहला कंडीशन क्या है, both the womens are shorter than their respective husbands. जो वुमेन्स है वो अपने हस्बैंड से शॉर्टर है, ये बात समझ में आ गई जी बिल्कुल। अब A is the tallest among the 4, A is tallest, ठीक है, ए इज टॉलेस्ट, और जो टॉलेस्ट होगा वो महिला नहीं हो सकती, क्यों? क्योंकि महिला जो है वो अपने काउंटर पार्ट मेल से छोटी है हाइट में, ऐसा इसमें लिखा है, ऐसा इसमें लिखा हुआ है ना कि both the womens are shorter than their respective husband. तो ए तो मेल हो गया, क्यों मेल हो गया ये तो मैंने बता दिया, ए मेल क्यों हो गया, क्योंकि ये टॉलेस्ट है, और क्योंकि ये टॉलेस्ट है तो कोई महिला इससे लंबी नहीं हो सकती, इसकी जो वाइफ होगी वो इससे लंबी नहीं होगी, इस तो इसका तात्पर्य यही निकलता है कि ए जो होगा वो मेल होगा। बात समझ में आई? ठीक है सर। अब C is taller than B, सी जो है वो बी से टॉलर है, लेकिन इससे आप ये नहीं कैसे कंसिस्ट कर सकते हो कि सी जो है वो मेल है या फीमेल है। क्यों? क्योंकि हमें ये भी नहीं पता कि बी महिला है या बी मेल है या फीमेल है, या सी मेल है या फीमेल है। सिर्फ टॉल होने से आप उसको हस्बैंड वाइफ के कैटेगरी में नहीं डाल सकते, ये याद रखना। हाँ, हालाँकि टॉलेस्ट होगा तब अलग बात होगी, ठीक है, लेकिन ये पता चल गया कि C is taller than B, ये बात समझ में आ गई, okay done. C is taller than B, इसको हम लोग एक साइड में हम लोग बस माइंड में रखेंगे, क्योंकि हमें ये नहीं पता कि सी महिला है या बी महिला है, या सी दोनों महिला है या दोनों मेल है, ठीक है, ये हमें नहीं पता, ठीक है। उसके बाद D is the B's brother, D is B's brother, ये बात समझ में आई, डी इज बीज ब्रदर मतलब मान लो कोई बी है, ठीक है, और यहाँ पर एक डी है, ठीक है, लेकिन ये दोनों के बीच में जो रिलेशन है वो कैसा है, ब्रोसिस का है, मतलब भाई बहन का है, ठीक है, राखी बांधती है ये भी, लेकिन इससे हमें ये, ये क्या मालूम चलता है कि ब्रोसिस का रिलेशन है, और ये पता है कि डी जो है वो भाई है, यही तो लिखा है कि डी इज बीज ब्रदर, मतलब डी भाई है, तो डी भाई है तो इसका मतलब होगा कि डी जो है वो तो मेल हो गई, मेल होगा ही होगा। क्यों मेल होगा? क्योंकि अगर वो भाई है, भाई कभी भी लड़की नहीं हो सकती, ये याद रखना, भाई कभी भी लड़की नहीं हो सकती, तो डी जो है वो मेल है, क्योंकि यहाँ लिखा हुआ है कि डी इज बीज ब्रदर, तो डी जो है वो भाई है, बी का भाई है ऊपर से, ठीक है, और ये चीज़ पता चल गया कि इन दोनों के बीच में ब्रोसिस का रिलेशन है, ओके डन। उसके बाद in this context, in this context which of the following statements are correct. देखो अब हमारे पास क्या क्या है, ए बी सी और डी, इसमें से दो मेल दो फीमेल है और दो कपल्स हैं, ये बात समझ में आ गई, ओके डन। अब एक चीज़ पता चल गया कि A B C D, A भी मेल है डी भी मेल है, अब बी सी जो है वो फीमेल्स हैं, ये बात समझ में आ गई, ओके सर डन। अब बी सी फीमेल है और डी की एक पत्नी भी है, बी जबकि डी की पत्नी नहीं हो सकती, बी जो है वो डी की पत्नी नहीं हो सकती और दो ही महिला है, तो अब दूसरी महिला होती है सी, तो सी ही डी की फीमेल हो, डी की पत्नी हो सकती है, क्यों? क्योंकि एक तो सी जो है वो फीमेल है और दूसरा वो उसका भाई बहन के रिलेशन में नहीं आता, भाई बहन कभी भी पति पत्नी नहीं हो सकते, तो बी जो है वो पत्नी नहीं हो सकती डी की, लेकिन सी जो है वो पत्नी हो सकती है, तो सी जो है वो डी की पत्नी है। तो अब, अब एक इसमें लिखा है ना कि दो मैरिड कपल्स हैं, तो एक कपल तो ये बन गए, तो दूसरा कपल ये भी बन गए, ए और बी, बात समझ में आई। तो अब हमें ये पता चल गया कि दो कपल्स बनते हैं, उसमें से कौन-कौन कपल है, ए और बी कपल है और डी और सी कपल है, ठीक है, डी और सी कपल है, ठीक है, और बी और डी के बीच में भाई बहन का रिलेशन, ओके डन, ये हमें पूरा चीज समझ में आ गई, ओके डन। अब इसमें से पूछा है कि विच इज नॉट करेक्ट, कौन सा गलत है, ठीक है, okay done. All four है फैमिली टाइज, क्या ऑल फोर है फैमिली टाइज? हाँ, ए डी, ए बी के साथ रिलेशन में, बी डी के साथ रिलेशन में, तो ए बी डी के साथ रिलेशन में हो जाएगा, और डी सी के साथ रिलेशन में तो बी सी के साथ भी हो जाएगा, ए के साथ भी रिलेशन में आ जाएगा, तो ये किसी ना किसी एक फैमिली के रिलेशन में आता है, ओके डन। ऑल फोर है family ties, okay this is correct. अब B is shortest among the four, अब बी जो है वो शॉर्टेस्ट अमंग द फोर होगा, क्यों? क्योंकि बी, बी जो है ए से बड़ा है क्या? नहीं, नहीं बड़ा है। बी डी से बड़ा है क्या? नहीं बड़ा है। बी सी से बड़ा है क्या? यहाँ पर लिखा है कि C is taller than B, ये देखो C is taller than B, एक चीज पता चल गई क्या, A is taller than B, okay done.
Uh, then B is taller than C, no this is not right. क्यों? क्योंकि यहाँ लिखा हुआ है C is taller than B, तो एक चीज़ ये समझ में आ गई क्या, C is taller than B, okay done, ठीक है। और सी जो कि C is taller than B and D is taller than D is sorry D is taller than C, ये बात भी पता है क्योंकि इन दोनों में से कौन बड़ा छोटा है, डी हमेशा बड़ा होगा क्योंकि डी मेल है, डी इज मेल और सी इज फीमेल, तो डी इज बड़ा, तो डी जब बड़ा है और सी से भी बड़ा है डी, तो ऑटोमेटिकली है कि सी से बड़ा है तो बी से भी बड़ा होगा, और बी से भी बड़ा है और ए भी बी से बड़ा है, ए भी बी से बड़ा है, तो बी जो है वो शॉर्टेस्ट है, बी जो है वो शॉर्टेस्ट है, ये भी बात सही है, बी भी शॉर्टेस्ट है, ये भी बात समझ में आ गई। उसके बाद C is taller than D, देखो सी क्या टॉलर देन डी हो सकता है क्या? नहीं, नहीं हो सकता। क्यों नहीं हो सकता? क्योंकि ये दोनों के बीच में वाइफ हस्बैंड का रिलेशन है। वाइफ हस्बैंड में हमें ये पता है कि हस्बैंड जो है वो टॉलर है और हस्बैंड कौन है? डी है, तो डी हमेशा टॉलर होगा, तो सी कैन नॉट बी टॉलर, तो ये स्टेटमेंट गलत है। और हमें पता क्या करना है कि गलत कौन सा है, तो हमें ये पता चल गया कि आंसर क्या होगा, आंसर हो जाएगा सी, क्योंकि C is not taller than D, D is taller than C. Okay done. चलो आगे बढ़ते हैं अगला सवाल की तरफ। 18, a man has a wife, two sons and two daughter. Man है, उसकी एक वाइफ है, वाइफ है, उसके दो सन्स हैं, दो सन्स हैं, ठीक है, टू सन्स और two daughters, okay done, two daughters, ठीक है। The daughters were invited to a feast, ये डॉटर्स को एक फीस्ट में इनवाइट कर लिया गया, ये लोग चले गए फीस्ट में, okay done. And male members of the family went out to take part in the picnic, और मेल मेंबर्स ए एस एस ये, ये सारे जो थे ये कहाँ चले गए, ये पिकनिक में चले गए, ठीक है, पिकनिक में चले गए, ये फीस्ट में चले गए, ये पिकनिक में चले गए, okay done. The man's father did not return to his work, man का जो फादर है वो, मैन का जो फादर है मतलब ये, ये जो है ये वर्क से वापस नहीं आया, ओके डन, ये वर्क से वापस नहीं आया, he is at work, okay done, ठीक है। अब which of the following statements is true, अब इनमें से कौन सा स्टेटमेंट ट्रू है? Only the man's wife was left at home. देखो जब कभी भी एक्सट्रीम स्टेटमेंट्स होता है ना तो यूपीएससी हमेशा से एक्सट्रीम स्टेटमेंट्स को गलत मानता है, ठीक है, 99%। अब ऐसा भी नहीं कि एकदम एक्सट्रीम अब यही बोल दे कि sun rises in the east only, तो ये स्टेटमेंट तो सही ही होगा, ठीक है। अब ऐसा भी नहीं है कि एक्सट्रीम स्टेटमेंट्स हमेशा गलत होते हैं, लेकिन 99% चांसेस ये होते हैं कि एक्सट्रीम स्टेटमेंट्स गलत ही होते हैं, ठीक है, यूपीएससी में। तो ओनली वाले स्टेटमेंट्स को हटा दो, ठीक है, ओनली वाले स्टेटमेंट्स हट जाते हैं। उसके बाद it is likely that the man's wife was left at home. अब ऐसा भी तो हो सकता है कि वाइफ जो है वो भी कहीं शॉपिंग में चली गई हो या कहीं चली गई हो, हमें तो पता नहीं है ना, लेकिन हमें ये पता है कि शायद वो घर पे हो सकती है, ठीक है। तो it is likely that it is man's wife that it is at home, तो ये स्टेटमेंट सही होता है, ठीक है, और जो सही है वही हमें बताना है। चलो आगे बढ़ते हैं, अगला स्टेटमेंट की तरफ देखते हैं। 19 नंबर सवाल, Naresh has become a better boxer since he started meditation, ठीक है, नरेश जो है वो एक बेटर बॉक्सर बन गया है जब क्योंकि वो मेडिटेशन स्टार्ट किया। ऐसा कौन बोल रहा है? ऐसा बोल रहा है गीता, ठीक है। लेकिन राधा क्या बोल रही है? राधा बोल रही है कि नहीं, ऐसा नहीं हो सकता, impossible. A boxer's most important asset is aggressiveness. Boxer का मोस्ट इंपॉर्टेंट जो एसेट है, जो सबसे ज्यादा उसकी कीमती वस्तु है, वो एग्रेसिवनेस है। और आप बोल रहे हो कि मेडिटेशन करके वो अच्छा बॉक्सर बन गया है, तो ये तो ऑपोजिट हो जाएगा, क्योंकि मेडिटेशन जो है वो एग्रेसिवनेस को कम कर रहा है। ऐसा गीत, ऐसा राधा बोलना चाह रही है, ठीक है। तो वही बात पूछा है कि इसमें से कौन सा स्टेटमेंट है जो राधा रिफ्लेक्ट कर रही है। राधा ये बोल रही है कि मेडिटेशन जो है वो एक पर्सन को लेस एग्रेसिव बनाती है, इसीलिए वो बोल रही है कि वो इम्पॉसिबल है, कि ऐसा हो ही नहीं सकता, ठीक है। तो इसका मतलब हो जाता है, हमारा सही स्टेटमेंट क्या हो जाएगा कि मेडिटेशन जो है राधा के अनुसार लेस एग्रेसिव बनाती है, ठीक है। ओके डन। नेक्स्ट स्टेटमेंट की तरफ देखते हैं। All good athletes want to win, ठीक है, and all athletes who want to win, मतलब all good athletes eat a well balanced diet. Okay done. All good athletes eats a well balanced diet, therefore all athletes who do not eat a well balanced diet are bad athlete, ठीक है डन। अब देखिए इसमें से कंक्लूजन क्या क्या निकल सकता है। No bad athlete want to win, ऐसा कहीं पे लिखा है कि बैड एथलीट विन नहीं करना चाहते? नहीं, ऐसा नहीं लिखा है, तो ये स्टेटमेंट गलत। No athlete who does not eat a well balanced diet is a good athlete. देखो दो नेगेटिव आ गए, जहां दो नेगेटिव आ जाते हैं वहां एक पॉजिटिव बन जाता है। तो no athlete who does not want to, who does not eat a well balanced diet, देखो no athlete who does not eat a well balanced diet is a good athlete. जो वेल बैलेंस्ड डाइट नहीं लेता होगा ऐसा कोई व्यक्ति नहीं है जो गुड एथलीट नहीं है। तो यही स्टेटमेंट सही है, यही स्टेटमेंट जो है वो सही है, ठीक है। चलो आगे बढ़ते हैं अगला सवाल की तरफ। देखो अगर आपको कोई स्टेटमेंट समझ में नहीं आती या कोई भी क्वेश्चन समझ में नहीं आता, कमेंट सेक्शन में लिख देना, मैं उसे फिर से समझा दूंगा, ठीक है। Okay done. Next question 29, if A run less faster than B, ठीक है, A run less faster than B, B runs as fast but not faster than C. B जो है फास्ट दौड़ता है लेकिन ऐसा इतना फास्ट नहीं दौड़ता है कि वो सी के बराबर हो जाए। ओके डन, ठीक है। Then as compare to A, C runs, सबसे पहले इसमें हम लोग एक इक्वेशन बनाएंगे क्या, कि B runs faster than A, okay done, B run faster than A, ठीक है, B run as fast but not as fast as C, मतलब C run faster than B, ठीक है, ओके डन। तो C greater than B and B is less, B is greater than A, ये हमारा स्टेटमेंट बन जाता है। Then as compare to A, C run, C run कैसा आता है, as compare to A C run faster, ये फास्टर है तो faster than A, okay done. यही स्टेटमेंट पूछा है, बहुत ईजी सवाल, बहुत सिंपल, बहुत क्रिप्स, यही आपका आंसर होगा। चलो आगे बढ़ते हैं अगला सवाल। Each of A B C D has hundred rupees, सबके पास सौ रुपए है। A pays twenty to B, A जो है वो ट्वेंटी पे करता है बी को, ठीक है, A pays twenty to B, ठीक है। तो ए के पास कितने बच गए, ए के पास हंड्रेड में से बीस चले गए, तो दैट मीन्स एटी। और बी के पास अभी कितने आ गए, बी के पास आ गए एक सौ बीस रुपए, ओके डन। लेकिन B who pays ten rupees to C, लेकिन बी जो है वो अपने दस रुपये सी को भी बेच देता है, मतलब बी के पास अब दस रुपये और कम हो गए, तो एक सौ बीस में से दस अगर माइनस कर देते हैं तो कितना हो जाता है एक सौ दस। तो बी के पास अब कितने बच गए एक सौ दस, लेकिन सी के पास कितने हो गए अभी एक सौ दस हो गए, ओके डन। क्यों? क्योंकि बी से दस रुपये लिए हैं, okay done.
Who gets 30 from D? अब सी के पास 110 थे और 30 रुपये और आ गए कहाँ से, डी के पास से, तो सी के पास कितने हो गए एक सौ, one thirty plus ten that is one forty. C के पास कितने हो गए, 140 हो गए। और डी के पास कितने हो गए, डी के पास 100 थे, उसमें से 30 उसने सी को दे दिए, दैट मीन्स डी के पास 70 रुपये हो गए। तो अब हमारे पास ये समझ में आ गया क्या कि ए के पास कितने हैं, बी के पास कितने हैं, सी के पास कितने हैं, डी के पास कितने हैं। ए के पास कितने हैं, ए के पास 80 है, ठीक है। बी के पास कितने हैं, बी के पास 110 है, पहले उसके पास 20 रुपये आए थे, फिर 10 रुपये चले भी गए, ओके डन। सी के पास कितने हैं, सी के पास पहले बी से 10 रुपये आए और फिर डी से 30 रुपये आए, दैट मीन्स 140 है। और डी के पास कितने हैं, डी के पास, उसके पास 100 रुपये थे, उसमें से 30 रुपये उसने सी को दे दिए, दैट इज 70 रुपये है, ठीक है। हमारे पास ये इक्वेशन बैठ जाती है, ये वाला, ठीक है, ओके डन। अब बताओ अब इस क्वेश्चन को कैसे सॉल्व करें, which of the statement is not correct, not correct पूछा है, ठीक है, okay done. C is the richest, इसमें से सबसे रिचेस्ट कौन है, सी है, ओके डन, सी रिचेस्ट है, तो ये स्टेटमेंट सही है। डी इज द पुअरेस्ट, सबसे गरीब कौन है, डी ही है, तो ये स्टेटमेंट भी सही है। B is richer than D, देखो B is richer than D, क्या बी रिचर है डी से? बी के पास 110 है और डी के पास कितने हैं, 70 है, तो B is richer than D, ये स्टेटमेंट भी सही है। तो गलत क्या है, सी, सी गलत है। सी कैसे गलत है, क्यों? C has more than what A and D have together. A और डी, ए और डी के पास कितना है, ए के पास 80 है, डी के पास कितना है, 70 है, ठीक है। ए और डी के पास इतना रुपया है, ठीक है, और इन दोनों को जब हम लोग ऐड करते हैं तो कितना आ जाता है, 150 आ जाता है। और सी के पास कितना है, सी के पास 140 है, तो सी के पास ज़्यादा है कि डी, ए और डी के पास ज़्यादा है, ए और डी के पास ज़्यादा है, ए और डी के पास ज़्यादा है, तो C has more than what A and D have together, नहीं, ये स्टेटमेंट गलत है। और हमें क्या पता करना है कि गलत कौन सा स्टेटमेंट है, ठीक है, गलत हमें पता करना है, तो हमें गलत क्या पता चल गया, सी है। बात समझ में आई? चलो आगे बढ़ते हैं, अगला सवाल की तरफ देखते हैं, ठीक है। In a town 45% of the population read magazine A. देखो एक चीज मैं आपसे रिक्वेस्ट कर रहा हूँ, CSAT के जब भी क्वेश्चन हो, CSAT आप जब भी देने जाओ या आप टेस्ट सीरीज लगाओ, उससे पहले दो चैप्टर्स मैं आपसे रिक्वेस्ट करूंगा कि इलेवेंथ क्लास इलेवेंथ की एनसीईआरटी के दो चैप्टर्स हैं, उनको आप ज़रूर से ज़रूर पढ़ लेना, क्योंकि वो आपको लगभग लगभग 6-7 क्वेश्चन का एज दे देंगे, एटलीस्ट 6-7 क्वेश्चन का एज दे देंगे, ठीक है। कौन कौन सा चैप्टर है, एक फर्स्ट चैप्टर है that is set, set class eleventh NCERT that is CBSE, ठीक है। ये सारे आप ये फर्स्ट चैप्टर पढ़ लेना सेट। और दूसरा एक चैप्टर है जो परम्यूटेशन एंड कॉम्बिनेशन का है, ठीक है, ये भी क्लास इलेवेंथ का ही है, ये भी क्लास इलेवेंथ का ही है, ये भी क्लास इलेवेंथ का है, एनसीईआरटी का ही है और सीबीएसई का ही है, ठीक है। तो ये दो चैप्टर्स जो हैं परम्यूटेशन और कॉम्बिनेशन और सेट, ये दोनों आप पढ़ के जाना, ठीक है, ये बहुत ज़्यादा आपको एज देंगे, ठीक है। चलो आगे बढ़ते हैं। ये क्वेश्चन जो है ये 31 नंबर सवाल, ये भी सेट का ही है, जिसमें 3 सेट का है, ठीक है। देखते हैं क्या क्वेश्चन है। सबसे पहला है कि in a town 45% of the population read magazine A. अब 45% जो पॉपुलेशन है वो ए मैगजीन को रीड करती है, ओके डन।
55 read B and 40 read C, okay done, 30 read A and B, ठीक है, and 15 read B and C and 25 read A and C and 10% read all the three magazine, ठीक है। What percent do not read any magazine, ठीक है, ओके डन। अब हमें, हमें अगर हम इसको सेट के तरफ से करना कोशिश करें तो किस तरीके से होगा। देखो सबसे पहले सेट जो है ना, हमें पता क्या करना है, हमें पता करना है 100% में से A union B union C को माइनस करने पे कितना आता है, 100 में से A union B union C को माइनस करने से कितना आता है, ठीक है। ये क्वेश्चन है, मोटा मोटा यही क्वेश्चन पूछा है। तो हमें ये पता होना चाहिए कि A union B union C कितना है। A union B union C का जो अगर हम फॉर्मूला निकालें, A union B union C का जो फॉर्मूला होता है वो होता है N A plus N B plus N C, ठीक है, minus N A intersection B minus N A intersection C minus N B intersection C plus N A intersection B intersection C, ठीक है। ये हमारा टोटल फॉर्मूला होता है। एन ए कितना है, एन ए कितना है, एन ए है आपका the person who read magazine A, that is 55%। तो एन ए कितना हो गया 55। एन बी कितना हो गया, person who read magazine B, that is, uh, sorry N A हो जाएगा 45, sorry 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 my mistake my mistake, N A जो हो जाएगा वो 45 हो जाएगा, क्योंकि ए मैगजीन कौन कितने जन रीड करते हैं, दैट इज 45% पॉपुलेशन जो है वो ए मैगजीन को रीड करती है, ठीक है। तो 45 एन ए हो जाएगा। एन बी कितना हो जाएगा 55, क्योंकि 55% जो पर्सन है जो वो बी मैगजीन को रीड करती है। और सी मैगजीन को कितने जन रीड करते हैं, दैट इज 40%, तो 40 minus N A union B, N A intersection B, मतलब ए और बी में से कौन कौन ऐसे हैं जो दोनों पढ़ते हैं, दैट इज 30%, तो 30% माइनस बी, ए और सी में कितने ऐसे हैं जो ए और सी दोनों पढ़ते हैं, ए और सी आपके कितने पढ़ते हैं 25%, ओके डन। और ए बी और सी कितने पढ़ते हैं, बी और सी कितने पढ़ते हैं, बी और सी मैगजीन जो है वो 15% पढ़ते हैं, ठीक है डन। और ऐसे कौन से लोग हैं जो तीनों पढ़ते हैं उसको प्लस करना है, तीनों कितने पढ़ते हैं वो 10 पढ़ते हैं, ठीक है। तो आप अगर जब इस पूरे को इक्वेट करते हैं 45 plus 55 plus 40 plus 10 that is 150, 30 minus 25 minus 15, uh, 30 minus, uh, रुक जाओ रुक जाओ, 45 plus 40 that is, uh, 140, 40 and, uh, 100, 150, 30 plus 25 that is 15 and, uh, that is 70, ठीक है, माइनस 70, दैट मीन्स आपको आ जाता है 80। जब आप इसको इक्वेट करते हैं तो आ जाता है 80, ठीक है। 80% ऐसे हैं जो A B, A union B union C, मतलब तीनों में से कोई ना कोई एक मैगजीन जरूर पढ़ते हैं, या तो तीनों ही पढ़ते हैं या कोई दो पढ़ते हैं या एक पढ़ते हैं, एटलीस्ट एक पढ़ते हैं, ठीक है। तो 80 लोग ऐसे हैं जो कुछ ना कुछ पढ़ते हैं, और कितने परसेंट है वो 100% है, तो 100 में से 80 लोग तो पढ़ते ही पढ़ते हैं, ठीक है। तो A union B union C कितने हैं 80 हो गए, तो 100 में से 80 माइनस कर देंगे तो 20 आ जाएगा। तो हमारा कितना परसेंट है जो मैगजीन पढ़ते ही नहीं है, दैट इज 20%, ठीक है। बहुत अच्छी तरीके से समझाया है। अगर आपको नहीं समझ में आ रहा तो आप फिर भी कमेंट सेक्शन में लिख देना। अगर आप नहीं भी लिखते हो लेकिन आप कम से कम ये कोशिश करना कि सेट का जो क्वेश्चंस है वो करके जाना, ठीक है। सेट के क्वेश्चंस करके जाना क्लास इलेवेंथ के, और एक परम्यूटेशन और कॉम्बिनेशन के, ठीक है। चलो आगे बढ़ते हैं अगला सवाल की तरफ। Examine the following statement. Following statement को एग्जामिन करना। Lady finger is tastier than the cabbage, ठीक है। Lady finger is tastier than the cabbage, ठीक है। मतलब क्या किया गया है, L F is tastier than C B, ठीक है। कैबेज को सी बी लिखते हैं, okay done. Cauliflower is tastier than lady finger. Cauliflower जो है, cauliflower is tastier than lady finger, मतलब लेडी फिंगर से भी टेस्टी कौन है, cauliflower. Cauliflower is tastier than lady finger, ठीक है, okay done. Cabbage is not tastier than peas, ठीक है। कैबेज जो है, कैबेज से टेस्टियर कौन है, वो है पीस, ठीक है। पीस जो है वो कैबेज से भी टेस्टियर है, ओके डन। लेकिन पीस क्या लेडी फिंगर से कुछ रिलेशन है, ये हमें नहीं पता। पीस का क्या कॉलीफ्लावर से कोई रिलेशन है, हमें नहीं पता, ठीक है। ये बात हमें समझ में आ गई, ठीक है। लेकिन कैबेज और पीस के बीच में कुछ रिलेशन है, ओके डन, ठीक है। जो सबसे खराब टेस्ट कौन कर रहा है, वो कैबेज ही कर रहा है, ठीक है, क्योंकि कैबेज किसी से भी अच्छा नहीं कर रहा और पीस से भी खराब कर रहा है, ठीक है। उसके बाद द कंक्लूजन, इसमें से क्या कंक्लूजन निकाला जा सकता है, peas are as tastier as lady finger, कहीं पे लिखा है, नहीं लिखा है, ये अपने अंदुगड़े से निकाला गया है, तो अंदुगड़े वाले हम क्वेश्चंस नहीं करेंगे, जो अपने हिसाब से निकाले गए हैं, जो खुद से डिराइव किए गए हैं, उसको हम लोग नहीं करेंगे, ठीक है। चलो आगे देखते हैं। Peas are as tastier as cauliflowers and lady fingers. Peas और कॉलीफ्लावर का कोई रिलेशन है, नहीं दिया है। पीज और कैबेज, लेडी फिंगर का कोई रिलेशन दिया है, नहीं दिया है। ये फिर से वही है कि इन्होंने अपने से निकाल दिया है, तो ये भी नहीं होगा। Cabbage is least tasty of the four vegetables. Cabbage जो है वो लीस्ट टेस्टी है ऑफ द फोर वेजिटेबल्स, ठीक है। अ, ये बताना, देखो ये स्टेटमेंट सही भी हो सकता है, ठीक है, ये स्टेटमेंट भी सही हो सकता है, लेकिन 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 यहां पर हम लोगों ने एक चीज गलती कर दी कि cabbage is not tastier than peas. Cabbage is not tastier than peas में देखो जब ये इस टाइप का क्वेश्चन आया ना तो ये भी सही है, लेकिन जो बेस्ट, जो बेस्ट सही है, बेस्ट क्या सही है, जो हमें क्लियरली दिख रहा है, वो क्या क्लियरली दिख रहा है कि कॉलीफ्लावर जो है, कॉलीफ्लावर जो है वो कैबेज से ज़्यादा टेस्टी है, ये हमें डायरेक्ट रिलेशन दिख रहा है, ठीक है। ये हमें एक डिराइव करना पड़ रहा है, ये भी सही है, लेकिन ये सबसे ज़्यादा सही नहीं है। सबसे ज़्यादा सही कौन सा है, वो है D, cauliflower is tastier than cabbage. ये बात हमें पता चल रही है क्या कि कैबेज जो है वो लीस्ट टेस्टियर है, लेकिन उसको भी हमें डिराइव करना पड़ रहा है। लेकिन जो सबसे बेस्ट जो आंसर आ रहा है वो आ रहा है डी, क्या, cauliflower, cauliflower is tastier than cabbage. ये बात समझ में आई, ठीक है। इसमें देखो दोनों आंसर सही है, सी भी सही है, डी भी सही है, लेकिन जो बेस्ट आंसर निकल के आ रहा है वो डी ही आ रहा है, ठीक है। चलो आगे बढ़ते हैं, अगला सवाल की तरफ देखते हैं। जो राइट आंसर भी है ना उसमें अकॉर्डिंग टू यूपीएससी का जो आंसर है वो डी ही है, ठीक है। हालांकि यूपीएससी को ये क्वेश्चन ड्रॉप कर देना चाहिए था, लेकिन उन्होंने ड्रॉप नहीं किया, ठीक है। चलो आगे बढ़ते हैं, अगला सवाल की तरफ देखते हैं।
Shahid and Rohit start from the same point in opposite direction. देखो दो पर्सन है, शाहिद है और रोहित है, ठीक है। यहाँ पर शाहिद रखते हैं, ये एक सेम पॉइंट रखते हैं, और यहाँ पर मैं शाहिद रखते हैं, यहाँ पे हम रोहित रखते हैं, ठीक है, ओके डन, ठीक है। शाहिद जो है start from the same point in the opposite direction, opposite direction में जा रहे हैं दोनों। देखो यहाँ पे शाहिद है, इसको रोहित रखते हैं, ठीक है। Shahid after each 1 kilometre, Shahid turns always towards his left. Shahid जो है हमेशा लेफ्ट की तरफ मुड़ेगा, तो यहाँ से अगर वो लेफ्ट लेता है 1 किलोमीटर के बाद तो वो यहाँ पे आएगा, ठीक है। और Rohit turns towards his right, तो रोहित अगर राइट लेता है तो राइट ये होगा, रोहित का राइट ये होगा, ओके डन, ठीक है। ये यहाँ पर 1 किलोमीटर चल चुके हैं, अगेन यहाँ पर 1 किलोमीटर चलेंगे, यहाँ पे भी रोहित ने भी 1 किलोमीटर यहाँ चलाया, अगेन यहाँ पर भी 1 किलोमीटर चलेगा। तो दोनों ट्रैवल करने के बाद फिर Shahid again it will take left, Shahid जो है वो लेफ्ट लेगा, शाहिद लेफ्ट लेगा इस तरफ आएगा, और रोहित राइट लेगा, रोहित राइट लेगा तो वो इस तरफ आएगा। ये अगेन वन वन किलोमीटर चलेंगे, तो दोनों यहाँ पर कहीं पे मिल जाएंगे। क्यों? क्योंकि यहाँ पर भी 1 किलोमीटर चलने के बाद और यहाँ पर भी 1 किलोमीटर चलने के बाद, तो यहाँ पर भी 1 किलोमीटर चलने के बाद और यहाँ पे भी 1 किलोमीटर चलने के बाद सेम पॉइंट आ जाएगा, ओके सेम पॉइंट आ जाएगा, ठीक है। तो शाहिद ने कितने किलोमीटर चले? 3 किलोमीटर चले और वो मिल गए। रोहित कितने किलोमीटर चला? वो भी 3 किलोमीटर चला और दोनों मिल गए, ठीक है। अब देखते हैं क्या स्टेटमेंट बोला है। After both have travelled 2 kilometres, देखो 2 किलोमीटर ट्रैवल करने के बाद the distance between them is 4 kilometre. देखो 2 किलोमीटर चलने के बाद ये यहाँ पर पहुंचा है, शाहिद यहाँ पर पहुंचा है और रोहित जो है वो यहाँ पर पहुंचा है। इन दोनों के बीच में कितना का डिफरेंस है? 2 किलोमीटर का डिफरेंस है। तो 4 किलोमीटर का डिफरेंस है क्या? नहीं है, तो ये स्टेटमेंट गलत हो जाती है। हाँ, यहाँ पर 2 किलोमीटर लिखा होता तो सही होता, ठीक है। They meet af-, they meet after each has travelled 3 kilometres. देखो शाहिद भी 3 किलोमीटर चलने के बाद मिला है, रोहित भी 3 किलोमीटर चलने के बाद मिला है, तो ये स्टेटमेंट तो सही है, ठीक है, और हमें सही स्टेटमेंट ही निकालनी है, तो आंसर क्या हो जाएगा? बी हो जाएगा। चलो आगे बढ़ते हैं अगला सवाल की तरफ। In a 500 metre race B starts 45 metres ahead of A, ठीक है, बी जो है 45 metre ahead of A start कर रहा है, but A wins the race, A जो है वो रेस जीत जाता है, while B is still 35 metre behind, ठीक है। What is the ratio of speed, ठीक है, assuming that both start at the same time, ठीक है, दोनों ने सेम टाइम में स्टार्ट किया है और बी जो है वो 45 मीटर पीछे ही स्टार्ट किया है, ठीक है, बी ने 45 मीटर पीछे ही स्टार्ट किया है ए से, ठीक है। तो हमें स्पीड निकालना है। स्पीड क्या होता है? Speed equals to distance upon time, ठीक है, डिस्टेंस अपॉन टाइम। एक चीज हमें पता है क्या, कि दोनों का टाइम जो है सेम है। स्पीड ऑफ ए क्या है और स्पीड ऑफ बी क्या है, ठीक है। स्पीड ऑफ ए क्या है? Distance of A upon distance of, uh, distance by A, ठीक है, डिस्टेंस बाई ए। और स्पीड ऑफ बी क्या है? Distance of B by time of B, यहाँ पर टाइम ऑफ ए होगा, ठीक है। तो speed of A upon speed of B निकालना है, speed of A upon speed of B निकालना है। स्पीड ऑफ ए कितना हो गया? D A upon D T, ठीक है। और एस बी में क्या होगा कि D B upon, uh, T B, ठीक है, दोनों चीजें पता चल गई।
और ये हमें पता है कि टी ए, टी ए और टी बी दोनों सेम है, क्योंकि दोनों का सेम, सेम टाइम पे दिखाया गया है, तो दोनों को हटा दिया जाए। तो हमें एक चीज़ पता चल गया कि अगर हम दोनों का डिस्टेंस निकाल दें तो भी हम दोनों का स्पीड निकाल सकते हैं। बात समझ में आई? तो अगर हम दोनों का डिस्टेंस निकाल देते हैं, क्या S of A upon S of B is equals to D of A upon D of B, ये बात समझ में आ गई? ओके डन, ठीक है। और हमें पता है कि डिस्टेंस हम निकाल सकते हैं कैसे, क्योंकि हमें ये पता है कि देखो ए जो है वो 500 मीटर चल रहा है, ओके सर ए 500 चल रहा है, लेकिन बी जो है वो कितना चल रहा है, पहले तो वो 45 मीटर पहले ही कम चल रहा था और उसके बाद भी 35 मीटर और कम चल रहा है, मतलब 500 माइनस 45 प्लस 35, अगर इन दोनों को अगर हम ब्रैकेट में रख देते हैं तो, तो 500 माइनस, अ, 40, 40, 40, 80 माइनस 80 that is 420, 420। तो बी कितना चल रहा है, 420 चल रहा है, ए कितना चल रहा है, 500 मीटर चल रहा है। अगर स्पीड निकालना है तो दोनों को डिवाइड कर देते हैं, that is 500 upon 420। अगर दोनों को डिवाइड कर देते हैं तो हमें आ जाता है 25 अपॉन 21। तो आंसर क्या हो जाएगा, 25 अपॉन 21। कहीं ऑप्शन में है? हाँ, ए, ए ऑप्शन में है, ठीक है। तो आंसर आ जाता है 25 अपॉन 21, ठीक है। चलो आगे बढ़ते हैं, अगला सवाल की तरफ देखते हैं। देखो अगर तुम्हें कोई सवाल समझ में नहीं आता है तो कमेंट सेक्शन में लिख देना, मैं उसे फिर से समझा दूंगा, ठीक है। चलो आगे बढ़ते हैं, अगला सवाल। Two equal glasses of same type are respectively full of milk, ठीक है, रिस्पेक्टिवली फुल ऑफ मिल्क, जिसमें वन बाई थ्री मिल्क फुल है और one by four milk full है, ठीक है, दोनों ग्लासेस में, ठीक है। तो देखो दो ग्ल-, दो ग्लासेस हैं, ये एक ग्लास है, ये एक ग्लास है, इसमें वन बाई थ्री मिल्क भरा हुआ है, ये मिल्क भरा हुआ है, और इसमें वन बाई फोर जो है वो मिल्क भरा हुआ है, ये मिल्क भरा हुआ है, ठीक है, ये मिल्क है। तो इसमें पानी कितना भरा हुआ है, इसमें वन बाई थ्री अगर मिल्क है तो पानी कितना होगा, टू बाई थ्री, ओके ठीक है। इसमें मिल्क कितना है, वन बाई फोर है, तो इसमें पानी कितना भरा होगा, इसमें पानी थ्री बाई फोर भरा होगा, ठीक है। ये तो बेसिक फ्रैक्शन का सवाल है, बे-, बेसिक चीज़ें समझ में आ गई, okay done. They are mixed, they are then filled with water and the contents are mixed in a pot. अब इन दोनों को पॉट में, एक पॉट में मिक्स कर दिया गया, ठीक है, okay done. What is the ratio of milk and water? अब मिल्क एंड वाटर का रेशियो बताना है, यानी कि वन बाई थ्री ऑफ मिल्क है और वन बाई फोर ऑफ मिल्क है, ठीक है, one by three plus one by four milk, तो टोटल मिल्क कितना हो गया हमारा, टोटल मिल्क हो गया four plus three that is seven, seven upon twelve milk हो गया, ये हमारा हो गया मिल्क, ओके डन। और, आ, ये कितना है, क्या बोल जाता है, वाटर कितना है, वाटर कितना है, two by three plus three by four, three by four that is twelve upon, uh, four three twelve, twelve twelve twelve, four three twelve that is seventeen, ठीक है। तो सेवनटीन ये हमारा क्या हो गया, वाटर हो गया। अब हमें क्या निकालना है, रेशियो निकालना है मिल्क अपॉन वाटर का। तो मिल्क यहाँ पर है, वाटर यहाँ पर है, इन दोनों का रेशियो निकाल देते हैं। ट्वेल्व से ट्वेल्व चला गया, ये यहाँ चला जाएगा, तो that is seven upon seventeen, seven upon seventeen हमारा वाटर अपॉन मिल्क का रेशियो है। तो सेवन अपॉन सेवनटीन कहीं पे है, हाँ है, ए में है, तो आंसर आपका हो जाएगा ए। बात समझ में आई, ठीक है। देखो बहुत ईजिली समझाया है, ठीक है। अगर फिर भी मैं बता रहा हूँ, हर क्वेश्चन में बोल रहा हूँ, अगर नहीं आ रहा तो लिख देना कमेंट में, मैं आपको बता दूंगा। देखो शर्माना मत कि कोई नहीं लिख रहा तो मैं क्यों लिखूँ, अगर आपको नहीं समझ में आ रहा तो कमेंट सेक्शन में जरूर लिख देना, ठीक है। चलो आगे बढ़ते हैं अगला सवाल की तरफ। Out of 130 students appearing in an examination, 62 failed in English while 52 failed in mathematics, whereas 24 failed in both. ठीक है, 24 failed in both English and mathematics. The number of student who passed finally. आपको मैंने एक चीज़ बताई थी, क्या बताई थी कि सेट के क्वेश्चंस करके जाना। देखो again this is also a set question, ठीक है। अगर आपने ये सेट के क्वेश्चंस किए होते तो ये सेट का सबसे बेसिक क्वेश्चन है, ठीक है। ओके, देखते हैं किस तरीके से करते हैं। सबसे पहले अगर हमें, हम इसको वेन डायग्राम में कुछ समझाने की कोशिश करते हैं कि एक्चुअली क्वेश्चन में क्या पूछा है। क्वेश्चन में पूछा है कि 130 बच्चों का एक सेट है, ठीक है, 130 बच्चों का एक सेट है, उसमें 62 जो है वो इंग्लिश में फेल हो चुका है, 62 जो है वो इंग्लिश में फेल हो चुका है, और 52 जो है वो मैथ में फेल हो चुका है, 52 जो है वो मैथ में फेल हो चुके हैं, और 24 ऐसे हैं जो इन दोनों में फेल हुए हैं। इन दोनों में 24, ये वाला जो सेक्शन है वो 24 है। 24 मतलब वो इंग्लिश में भी काउंट हो रहे हैं, वो मैथ्स में भी काउंट हो रहे हैं। ओके, ठीक है। उसके बाद हमें पूछा है कि number of students who have passed, मतलब इस पूरे सेट में से इस, इस सेक्शन को हटा दिया जाए, इस सेक्शन को हटा दिया जाए तो कितने बच्चे पास हुए हैं, ठीक है। मतलब क्या पूछा है कि 130 में से एन ए यूनियन बी को हटा दिया जाए, ए यूनियन बी को हटा दिया जाए तो कितने बैठते हैं। A intersection A union B को अगर हटा दिया जाए तो कितने, कितने बच्चे बैठते हैं। देखो दो चीज़ें बता देता हूँ। सबसे पहले क्या क्या, एक तो आपको यूनियन और इंटरसेक्शन में डिफरेंस क्या होता है। जब आप सेट करोगे तो आप लोगों के ये बीच में आएगा कि यूनियन क्या होता है और इंटरसेक्शन क्या होता है। ए यूनियन बी और ए इंटरसेक्शन बी, इन दोनों में डिफरेंसेस आपको समझा देता हूँ। सबसे पहले इंटरसे यूनियन क्या होता है। यूनियन मतलब होता है कि देखो ये दो से, ये दो, ये दो सेक्शन है, तो ये ए है और ये बी है, तो इन दोनों को अगर हम लोग आउटलाइन करें, ठीक है, आउटलाइन करें मतलब देखो यहाँ से स्टार्ट करें और ये यहाँ तक जाए और ये यहाँ तक जाए। अब इसके अंदर कितने आते हैं उसको कहते हैं ए यूनियन बी। और ए इंटरसेक्शन बी का मतलब क्या होता है कि इन दोनों के बीच में कितने लोग इंटरसेक्ट कर रहे हैं, ये दोनों के बीच में कौन सा इंटरसेक्ट कर रहा है, वो ये पार्ट इंटरसेक्ट कर रहा है। बात समझ में आई? तो इसको क्या कहेंगे, इसको कहेंगे ए इंटरसेक्शन बी। और इसके जो आउटलाइन है उसको हम लोग क्या कहेंगे, उसको कहेंगे ए यूनियन बी, ठीक है। तो 130 में से अगर ए यूनियन बी को हटा दिया जाए तो भी हमारा आंसर, आंसर आ जाएगा। तो 120 में से ए यूनियन बी हटाना है, 130 माइनस ए यूनियन बी, ठीक है। आपको ये बात समझ में आ गई, ठीक है। अब मैं बताता हूँ आपको ए यूनियन बी कैसे निकाला जाता है। ए यूनियन बी का फॉर्मूला होता है number of A N A plus N B minus N A intersection B, ठीक है। एन ए कितना है, 62 है, एन बी कितना है, 52 है, एन ए यूनियन बी कितना है, ए यूनियन बी 24 है। अगर दोनों को हम लोग प्लस करते हैं तो 114, 114 में से अगर हम लोग 24 माइनस कर देते हैं तो it will lead us to 90। तो 90 हमारे टोटल बच्चे हो जाते हैं जो फेल हुए ही हुए हैं, 90 बच्चे फेल ही हुए हैं। और टोटल बच्चे कितने हैं, 130 हैं। और 130 बच्चे में से अगर 90 बच्चे फेल हो गए हैं तो पास कितने हुए हैं, तो 130 माइनस 90 दैट इज 40। तो आंसर क्या हो जाता है हमारा, 40 हो जाता है। बात समझ में आई? चलो आगे बढ़ते हैं अगला सवाल की तरफ। In a group of people travelling in a bus, a group of people travelling in a bus, 6 person can speak Tamil, 15 can speak Hindi and 6 can speak Gujarati. ठीक है, अब 6% ऐसे हैं जो तमिल बोल सकते हैं, 15% ऐसे हैं जो हिंदी बोल सकते हैं और 6% ऐसे हैं जो गुजराती बोल सकते हैं। In that group none can speak any other language. अब इसमें से कोई भी इंग्लिश और अदर लैंग्वेज उर्दू उर्दू नहीं बोल सकता। ठीक है, 2% in the group can speak 2 languages only. ठीक है, 2% in the group can speak 2 languages only and 1% can speak all the 3 languages. अब 2% ऐसे हैं जो 2 लैंग्वेजेस बोल सकते हैं और 1% ऐसा है जो तीनों लैंग्वेज बोल सकता है। ठीक है, बात समझ में आ गई। चलो, 2% अगर, अगर 2% दोनों लैंग्वेज बोल सकते हैं, सबसे पहले तो टोटल नंबर ऑफ, हमें टोटल नंबर ऑफ पर्सन निकालना है। सबसे पहला सवाल समझ लो कि टोटल नंबर ऑफ पर्सन निकालना है। टोटल नंबर ऑफ पर्सन मतलब कि 15% जो हिंदी बोल सकते हैं, 6% जो गुजराती बोल सकते हैं और 6% जो तमिल बोल सकते हैं। ठीक है, तो टोटल कितना हो गया, 12 and 15, 15 plus 12 that is 15 plus 12, uh, 6 15 plus 12 is 27। ठीक है, तो टोटल आपका कितना हो गया, 27% है जो कुछ ना कुछ लैंग्वेज बोलते हैं। ओके डन। लेकिन आपको एक चीज़ पता चल गया क्या कि 2% ऐसे हैं जो सिर्फ और सिर्फ कोई लैंग्वेज बोल सकते हैं, 2% ऐसे हैं जो 2 लैंग्वेजेस बोल सकते हैं, मतलब वो गुजराती, मतलब मान लो 2% जो है वो हिंदी भी बोल सकते हैं और गुजराती भी बोल सकते हैं। ठीक है, एक, एक हिंदी बोलेगा, मतलब वही पर्सन हिंदी भी बोलेगा और गुजराती भी बोलेगा, मतलब उसको 6 में से वो 6 में भी काउंट आएगा, वो 15 में भी काउंट आएगा। एक पर्सन ऐसा हो गया। फिर अनदर पर्सन ऐसा है जो हिंदी भी बोलेगा और तमिल भी बोलेगा, तो वो हिंदी में भी काउंट आएगा और वो तमिल में भी काउंट आएगा, मतलब उसका 2 जगह काउंटिंग आ रहा है, वो 2 जगह काउंटिंग आ रहा है, और दो, जब वो उसको 2 जगह काउंटिंग आ रहा है तो उसमें से 2 माइनस करेंगे तभी तो एक जगह पे काउंटिंग आएगा। ठीक है, तो एक जगह पे काउंटिंग लेके आना, तो इसमें से माइनस टू कर देंगे, that will give us 25। लेकिन एक पर्सन ऐसा भी है जो तीनों लैंग्वेज बोल सकता है, और जब वो तीनों लैंग्वेज बोल सकता है तो हमें उसको एटलीस्ट 2 जगह से काटना पड़ेगा, तभी तो जाएगा वो, उसको सिर्फ एक ही जगह से काउंट करना है। मान लो तीनों बोल सकता है, वो गुजराती भी बोल सकता है, तमिल भी बोल सकता है, हिंदी भी बोल सकता है, तो वो तीनों जगह पे काउंट हो रहा होगा, गुजराती में भी काउंट हो रहा होगा, हिंदी में भी काउंट हो रहा होगा और तमिल में भी काउंट हो रहा होगा। तो अगर हम उसको तमिल और गुजराती से हटाना है तो इन दोनों जगह से हटा देते हैं तो सिर्फ और सिर्फ हिंदी में काउंट होगा। तो अगर हम इन दोनों जगह से हटाएंगे तो उसमें से कितने माइनस करने पड़ेंगे, 2 माइनस करने पड़ेंगे, अगेन 2 माइनस करेंगे, that will lead us to 23। तो हमारा आंसर क्या हो जाएगा, वो हो जाएगा 23। बात समझ में आई, 23% है जो टोटल रहते हैं, और 23% में से 6% ऐसे हैं जो तमिल बोलेंगे, 15% ऐसे हैं जो हिंदी बोलेंगे और 6% ऐसे हैं जो गुजराती बोलेंगे, और इसमें से 2% ऐसे हैं जो 2 लैंग्वेजेस बोलेंगे और 1% ऐसे हैं जो तीनों लैंग्वेज बोलेगा। बात समझ में आई? चलो आगे बढ़ते हैं अगला सवाल की तरफ। इन एन पार्किंग एरिया, देखो in an parking area total number of wheels of all car, of all cars and scooters is 100 more than the twice the number of parked vehicle. सबसे पहले हमें total number of parked vehicle पता करना है। पार्क्ड व्हीकल कितना है? पार्क्ड व्हीकल मतलब total number of parked vehicle मतलब total car plus total motor, motorcycle, ठीक है, total car plus total motorcycle. अब टोटल व्हील्स कितने हैं, टोटल व्हील्स कितने हैं कि नंबर ऑफ कार्स मान लो मान लो सी है, total number of car is equal to C, तो टोटल नंबर ऑफ कार्स में कितने व्हील्स होंगे, एक, एक कार में चार व्हील होगा, तो मान लो सी कार्स में कितने व्हील होंगे, तो चार सी हो जाएगा। टोटल बाइक्स कितने हैं, एम है, टोटल बाइक्स एम है, और एक बाइक में दो पहिया होता है, तो टोटल बाइक्स कितने हो जाएगा, two M. Total, total wheels कितने हो जाएगा बाइक्स में, टू एम हो जाएगा। बात समझ में आई? तो टोटल व्हील्स हमारा इतना हो गया, ठीक है। अब, अब एक अलजेब्रिक एक्सप्रेशन निकालते हैं, क्या ये टोटल व्हील्स है, total wheels, total wheels is equals to, is equals to hundred plus twice of the parked vehicle, twice of the parked vehicle मतलब सी प्लस एम, ठीक है। टोटल व्हील्स का कितना फॉर्मूला है, four C plus two M is equals to hundred plus two C plus two M, ठीक है, ओके डन। ये हमारे, ये, ये बातें हमें समझ में आई, क्योंकि टी, टी डब्ल्यू तो हमें पता है कि टी डब्ल्यू कितना है, four C plus two M, उसी को हम लोग यहाँ पुट कर दिए, उसी की जगह पर यहाँ पर पुट कर दिए, तो ये पूरा इक्वेशन बैठ गया, और ये इक्वेशन आ गया तो हमें एक चीज़ पता चल गया क्या कि टू एम से टू एम कट जाएगा, ओके डन। और टू सी को इधर लेके आए तो कितना हो जाएगा, two C is equals to hundred, that is C equals to fifty. तो टोटल कार कितने हो गए, पचास हो गए। तो हमें क्या पूछा है कि the number of cars parked, तो नंबर ऑफ कार्स कितने हो गए, पचास हो गए। बात समझ में आई? देखो अगर ये क्वेश्चन को अगर तुम लोग थोड़ा बेसिक कंसेप्ट लगाते ना, एक अलजेब्रिक इक्वेशन बनाते तो आराम से हो जाएगा, ठीक है। चलो आगे बढ़ते हैं, अगला सवाल। कभी भी क्वेश्चन आए ना तो डरो मत, उसको टैकल करो, फिर देखो कि हो पा रहा है कि नहीं हो पा रहा है, ठीक है। चलो देखते हैं। Mangroves can shed tons of leaves per acre every year. Fungi and bacteria breaks down this leaf litter and consumes it. They then are consumed by tiny worms and crustaceans, which in turn feed small fishes, which feeds larger fishes, birds and crocodiles. मतलब मैंग्रोव्स जो हैं, जहाँ पर भी मैंग्रोव्स होते हैं वहाँ पर वहाँ के इकोसिस्टम को एक बहुत बड़ा हेल्प करते हैं। ये बात समझ में आती है, ठीक है। Coastal areas can not have food chains without mangroves. ऐसा तो है नहीं कि जहाँ पर मैंग्रोव्स नहीं होते वहाँ पे एक फूड चेन नहीं बन सकता, ये स्टेटमेंट बिल्कुल गलत है, ठीक है। एक्सट्रीम स्टेटमेंट है, गलत ही होगा, ठीक है। Mangroves are an essential component of all marine ecosystem. देखो ऑल मरीन इकोसिस्टम लिखा है, ये बात याद रखना, ऑल मरीन इकोसिस्टम लिखा है, मतलब ये क्या हो सकता है, क्या नहीं हो सकता, बिल्कुल नहीं। एक्सट्रीम स्टेटमेंट है, ये भी एक एक्सट्रीम स्टेटमेंट है, एक्सट्रीम स्टेटमेंट कभी भी नहीं हो सकता, ठीक है। Mangroves have a crucial role in some of the coastal food chain. देखो ये आपको वो बुद्धा का मिडिल पार्ट याद है ना, बुद्धा जो है वो हमेशा मिडिल पाथ बोलते हैं, तो वही बात है कि आपको एक मिडिल पाथ फॉलो करना है, ये एक मिडिल पाथ दिखा रहा है तो आपको वही मिडिल पाथ लेना है, ये मिडिल पाथ दिखा रहा है तो यही इसका बेस्ट आंसर होगा। बात समझ में आई? चलो आगे बढ़ते हैं, अगला सवाल। By liberty I mean the eager maintenance of the atmosphere in which man have opportunity to be the best selves, मतलब अपना बेस्ट होना है, ठीक है, ओके डन। इस पॉइंट ऑफ व्यू से लिबर्टी को क्या मतलब दिखाया गया? Liberty is absence of restrain on an human action.
एब्सेंट ऑफ रिस्ट्रेन तो है लेकिन कंप्लीट एब्सेंट ऑफ रिस्ट्रेन नहीं है। और ये स्टेटमेंट का मतलब भी नहीं समझा रहा। देखो लिबर्टी का ये मतलब तो होता है लेकिन ये ऊपर वाला जो पैसेज है उसका मतलब नहीं समझा रहा, तो ये नहीं होगा, ठीक है। Liberty is what laws permit people to perform, ऐसा भी ऊपर कहीं पे भी लॉ और इसको परफॉर्म करने की बात भी तो नहीं कही गई है ना, ये भी नहीं हो सकता। Liberty is the ability to do what one desires. देखो कुछ भी वन डिजायर को लिबर्टी नहीं कहा जा सकता। अभी मेरा मन कर रहा है कि मैं किसी को मर्डर कर दूं, तो इसका मतलब ये थोड़ी कि मैं किसी का मर्डर कर सकता हूँ। लिबर्टी का मतलब ये नहीं होता आपके पास एक लिबर्टी है लेकिन उसको आप एक फ्रूटफुल तरीके से ही यूटिलाइज कर सकते हो, ठीक है, तो ये भी नहीं हो सकता, ठीक है, okay done. Liberty is the maintenance of condition for growth of human personality. यही बात बोला है कि to opportunity to be the best self. Best self का मतलब होता है for the growth of human personality, ठीक है, तो यही आपका बेस्ट आंसर होगा, ठीक है। चलो आगे बढ़ते हैं अगला सवाल की तरफ। अगला सवाल, a selection is to be made for the post of principal and vice principal, ठीक है, टू पोस्ट ऑफ मतलब वन पोस्ट ऑफ प्रिंसिपल है और two post of vice principal है, ओके डन, ठीक है। Among the 6 candidates called for an interview, only 2 are eligible for the post of principal, ठीक है, while they all are eligible for the post of vice principal. देखो 6 पर्सन है, एक प्रिंसिपल का पोस्ट है, 2 वाइस प्रिंसिपल का पोस्ट है, 6 पर्सन है, उसमें से सिर्फ 2 पर्सन ऐसे हैं जो प्रिंसिपल के पोस्ट पे अप्लाई कर सकते हैं, तो यहाँ पर 2 पर्सन अप्लाई कर सकते हैं। तो वाइस प्रिंसिपल में कितने अप्लाई कर सकते हैं? अगर 2 यहाँ 4 6 में से एक पर्सन ने प्रिंसिपल का अप्लाई पोस्ट कर दिया, एक पर्सन जो प्रिंसिपल अप्लाई किया लेकिन वो एलिजिबल है लेकिन वो सेलेक्ट नहीं हुआ, वो वाइस प्रिंसिपल के लिए अप्लाई कर सकता है? जी बिल्कुल कर सकता है। तो 6 में से एक ही पर्सन यहाँ पर अप्लाई हुआ ना, तो 5 तो अभी भी बाकी हैं, तो 5 यहाँ पर लगे। अब, अब आपके पास टोटल कितने परसेंट थे? 6 परसेंट थे, उसमें से एक यहाँ पर अप्लाई कर दिया, एक यहाँ पर अप्लाई कर दिया, ठीक है, तो आपके कितने बचे? आपके बच गए 4, ठीक है, तो यहाँ पर 4 हो गया, ठीक है। अब आपको देखना है कि टोटल नंबर ऑफ कॉम्बिनेशंस कितने हैं जो सेलेक्टीज के पास बन सकते हैं। 2 into five into four that will lead us to कितना, फाइव टू ज़ा टेन, टेन टू ज़ा फोर्टी, तो 40, क्या 40 कहीं पे भी आंसर है? नहीं है, तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? नन ऑफ द अबव, ठीक है, इसका आंसर क्या हो जाएगा? नन ऑफ द अबव। बात समझ में आई? ठीक है, चलो आगे बढ़ते हैं अगला सवाल की तरफ। A student has to opt for 2 subjects out of the 5 subject. देखो 2 सब्जेक्ट ऑप्ट करना है, 5 सब्जेक्ट है, ठीक है, और वो 5 सब्जेक्ट कौन कौन सा है? कॉमर्स है, इकोनॉमिक्स है, स्टैटिस्टिक्स है, मैथमेटिक्स 1 है एंड मैथमेटिक्स 2 है, ठीक है। Mathematics 2 can be offered only if mathematics 1 is offered. देखो ये बोला गया है कि मैथमेटिक्स 2 तभी ऑफर किया जाएगा जब मैथमेटिक्स 1 ऑफर किया जाएगा, लेकिन ऐसा कहीं नहीं लिखा है कि मैथमेटिक्स 1 लिया है तो आपको मैथमेटिक्स 2 लेना ही पड़ेगा, लेकिन ये बात जरूरी है कि मैथमेटिक्स 2 लिया है तो आपको मैथमेटिक्स 1 लेना ही पड़ेगा। ये बात समझ में आ गई? ठीक है, ओके, बात ये बात समझ में आएगी। तो what is the different combination of the 2 subject which can be opted.
अब इसमें से हमें डिफरेंट कॉम्बिनेशन निकालना है जो इन दोनों सब्जेक्ट में से क्या-क्या निकल सकते हैं। सबसे पहले हम लोग स्टार्टिंग से शुरू करते हैं। सबसे पहले हम लोग कॉमर्स लेते हैं। कॉमर्स के साथ क्या-क्या सब्जेक्ट लिया जा सकता है? इकोनॉमिक्स लिया जा सकता है, बिल्कुल लिया जा सकता है। कॉमर्स के साथ स्टैटिस्टिक्स लिया जा सकता है, बिल्कुल लिया जा सकता है। कॉमर्स के साथ मैथमेटिक्स वन लिया जा सकता है, बिल्कुल मैथमेटिक्स वन लिया जा सकता है। कॉमर्स के साथ मैथमेटिक्स टू लिया जा सकता है क्या? नहीं लिया जा सकता। क्यों? मैथमेटिक्स टू सिर्फ और सिर्फ मैथमेटिक्स वन के साथ जाएगा, ठीक है। तो ओके डन, मैथमेटिक्स टू नहीं आ जाएगा। उसके बाद दूसरा सब्जेक्ट देखते हैं इकोनॉमिक्स। इकोनॉमिक्स के साथ कॉमर्स लिया जा सकता है, बिल्कुल लिया जा सकता है, और ये हम लोग पहले ले चुके हैं, देखो इकोनॉमिक्स और कॉमर्स, ठीक है, तो ये स्टेटमेंट हटा दिया जाए। इकोनॉमिक्स के साथ स्टैटिस्टिक्स लिया जा सकता है, बिल्कुल लिया जा सकता है। इकोनॉमिक्स के साथ मैथमेटिक्स वन लिया जा सकता है, बिल्कुल लिया जा सकता है। इकोनॉमिक्स के साथ क्या मैथमेटिक्स टू लिया जा सकता है? नहीं लिया जा सकता, ठीक है, तो इकोनॉमिक्स के साथ मैथमेटिक्स टू नहीं लिया जा सकता। Okay done. अब उसके बाद मैथमेटिक्स वन में आते हैं। तो मैथमेटिक्स वन जो है वो किस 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 के साथ लिया जा सकता है? मैथमेटिक्स वन जो है वो मैथमेटिक्स टू के साथ लिया जा सकता है, बिल्कुल मैथमेटिक्स टू के साथ लिया जा सकता है, ठीक है, मैथमेटिक्स टू के साथ लिया जा सकता है। अब एक, एक, एक इक्वेशन और बच गया, क्या? स्टैटिस्टिक्स। स्टैटिस्टिक्स किस किस के साथ लिया जा सकता है? स्टैटिस्टिक्स सबके साथ लिया जा सकता है, इवन स्टैटिस्टिक्स मैथमेटिक्स वन के साथ भी लिया जा सकता है, लेकिन मैथमेटिक्स टू के साथ नहीं लिया जा सकता है। तो एस एम वन बन गया, ठीक है। तो हमारे पास टोटल कितने सारे प्रोबेबिलिटीज बन जाते हैं? One two three four five six and seven. तो टोटल कितने प्रोबेबिलिटीज बनते हैं? सेवन। तो आंसर क्या हो जाएगा? सेवन, ठीक है। आपको टोटल मैंने समझाया, ठीक है। और अगर आपको इसको बेस्ट तरीके से करना है तो आप परम्यूटेशन और कॉम्बिनेशन सीख लेना, ठीक है। आगे देखते हैं अगला सवाल। A person ordered five pair of black socks, ठीक है, ब्लैक सॉक्स कितने? Five pair, and some pair of brown. The price of black pair was thrice that of brown pair, ठीक है। While preparing the bill, the bill, bill clerk interchange the number of black and brown, ठीक है, and by mistake which increase the bill by hundred percent, ठीक है। आपको ये क्वेश्चन समझ में आया? क्वेश्चन क्या कह रहा है, क्या कह रहा है क्वेश्चन? क्वेश्चन कह रहा है कि आपके पास सॉक्स थे और कुछ सॉक्स आपने लिए जो ब्लैक कलर के थे और कुछ ब्राउन कलर के थे, ठीक है। कुछ सॉक्स आपके थे ऐसे जो ब्लैक कलर के थे और कुछ सॉक्स ऐसे थे जो ब्राउन कलर के थे, ठीक है, ब्राउन कलर के थे। अब उसके बाद क्या हुआ कि आप लोगों ने ब्लैक, ब्लैक कलर के सॉक्स कितने लिए, वो फाइव लिए, और ब्राउन कलर के कितने लिए वो हमें नहीं पता, उसको हम लोग एक्स मान लेते हैं, ठीक है, एक्स मान लेते हैं। अब ये हमारे क्वांटिटी है और इसका प्राइस, अब जो ब्राउन का प्राइस है, मान लो ब्राउन का प्राइस वाई है, तो ब्लैक का प्राइस कितना हो जाएगा, वो थ्री वाई हो जाएगा, ठीक है। तो ओरिजिनल प्राइस कितना होना चाहिए था, ओरिजिनल होना चाहिए था, ओरिजिनल होना चाहिए, इन दोनों को मल्टीप्लाई कर दो, that is five three ज़ा फिफ्टीन वाई, और इन दोनों को मल्टीप्लाई करेंगे that is x Y, इन दोनों को ऐड कर देंगे तो हमारा टोटल प्राइस आ जाना चाहिए था जितना, that is fifteen Y plus X Y, ये हमारा ओरिजिनल प्राइस था। लेकिन क्या किया इन्होंने, इन्होंने ब्राइन, ब्रा, ब्लैक की जो प्राइस थी, ब्लैक की जो प्राइस थी उसको ब्राउन से मल्टीप्लाई कर दिया, और जो ब्राउन की प्राइस थी उसको ब्लैक से मल्टीप्लाई कर दिया, ठीक है। इसके कारण क्या हुआ कि जो टोटल प्राइस था उसमें हंड्रेड परसेंट इंक्रीज हो गया। हंड्रेड परसेंट मतलब दुगना हो गया। कभी भी हंड्रेड परसेंट का मतलब होता है कि जितना था उसका दुगना हो जाना, ठीक है, मतलब उसका टू टाइम्स हो जाना, ठीक है। तो अगर हम लोग देखते हैं, अगर हम लोग देखते हैं तो अगर हम लोग इन दोनों को इंटरचेंज कर देते हैं तो दैट विल गिव अस क्या, क्या मिलेगा, फाइव वाई मिल जाएगा, और क्या मिलेगा, थ्री एक्स वाई मिल जाएगा। थ्री एक्स वाई, इन दोनों को अगर हम लोग मल्टीप्लाई करते हैं तो वो हमें कितना मिल रहा है, वो इसका दुगना मिल रहा है, दैट इज इसका दुगना मिल रहा है। दैट इस इक्वेशन को अगर हम लोग सॉल्व करते हैं तो क्या हो जाता है, five y plus three x y is equals to two into fifteen, that is thirty y plus two x y. ये बात समझ में हमारी ये, ये एक इक्वेशन बैठ जाती है, ठीक है, एक हमारा इक्वेशन ये बैठ जाता है, ठीक है। लेकिन इसमें से हम लोग एक चीज़ कर सकते हैं, क्या, टोटल में वाई वाई है, देखो लेफ्ट हैंड साइड भी वाई है, राइट हैंड साइड भी वाई है, तो अगर हम वाई को हटा दिया जाए, वाई को हटा देते हैं तो भी हमारे देखो, तो फिर हमारा क्या इक्वेशन बैठ जाता है, five plus three x equals to thirty plus two x. अब एक्स एक्स को एक जगह लेके आ जाओ, नंबर्स को एक जगह लेके आ जाओ, तो एक्स को अगर इधर लेके आ गए तो three x minus two x that is x, और थर्टी में से फाइव माइनस कर दिए, thirty minus five that is twenty five, तो एक्स की वैल्यू कितना हो गया, that is x, x is equals to twenty five. तो एक्स की वैल्यू हमें ब्राउन की जो क्वांटिटी है वो हो गया कितना, ट्वेंटी फाइव। हमें क्या पूछा है, what is the number of pair of brown socks, brown socks का नंबर ही पूछा है हमें, एक्स पूछा है, तो एक्स का वैल्यू कितना हो जाता है, वो हो जाता है ट्वेंटी फाइव, आंसर आ जाता है, ठीक है। चलो आंसर आ जाता है। अब अगला सवाल की तरफ बढ़ते हैं। ये सवाल ड्रॉप हो गया था यूपीएससी में, तो इसलिए हम इसको नहीं करेंगे। आगे देखते हैं अगला सवाल की तरफ। The graph depicts the earning of A and B. A और बी का अर्निंग बताया गया है दो हज़ार से लेकर दो हज़ार दस के बीच में, जिसमें ए जो है वो दो हज़ार से लेकर दो हज़ार सात तक प्रॉफिट कमा रहा था, ए बी से, बी से ज़्यादा कमा रहा था, और फिर दो हज़ार सात से लेकर दो हज़ार दस के बीच में थोड़ा कम कमाने लग गया बी से, थोड़ा सा कम। तो हम देखते हैं कि ए का प्रॉफिट कितना है, ये पहले यहाँ पर इतना प्रॉफिट है, और बी में कितना प्रॉफिट, मतलब बी को, बी कितना प्रॉफिट कमा रहा है, वो इतना प्रॉफिट कमा रहा है। तो ए ज़्यादा प्रॉफिट कमा रहा है कि बी ज़्यादा प्रॉफिट कमा रहा है? ऑफकोर्स ये बात है कि ए ज़्यादा प्रॉफिट कमा रहा है। इस एरिया को देखो और इस एरिया को देखो, कौन ज़्यादा कमा रहा है? ऑफकोर्स ये बात है ए ज़्यादा कमा रहा है, ठीक है। अब देखते हैं क्या पूछा है कि हमें क्या कंक्लूजन निकालना है। On an average A earns more than B during this period. A जो है वो बी से ज़्यादा कमाता है, तो ये, ये चीज़ आपको स्टैब्लिश हो गई है, इसी डायग्राम से आपको स्टैब्लिश हो गई है कि ए जो है वो ऑफकोर्स ही बात है बी से ज़्यादा कमाता है। तो इसका आंसर क्या हो जाता है, वो हो जाता है ए, ठीक है। यही सिंपल सा क्वेश्चन पूछा था। चलो आगे बढ़ते हैं अगला सवाल की तरफ। Two pipes A and B can independently fill a tank completely in twenty and thirty minutes. If both tanks are open simultaneously, how much time will they take to fill the tank completely? बहुत इजी सवाल है। बीस मिनट और तीस मिनट में ए, ए जो है वो एक टैंक को बीस मिनट में भर सकता है, बी जो है वो तीस मिनट में भर सकता है। दोनों को एक साथ खोल दिया जाए तो कब तक में भर देंगे?
सबसे पहले इस सवाल को कैसे करते हैं, सिंपल तरीका है, one by twenty plus one by thirty, ठीक है। वन बाई ट्वेंटी मतलब जितना भी नंबर दिया उसको वन बाई वन बाई लेके आ जाएंगे, तो इसमें ये पता चल जाएगा कि एक मिनट में कितना भरेगा। एक मिनट में ए इतना भरेगा, बी इतना भरेगा, और दोनों एक मिनट में कितना भरेंगे, एक मिनट में वो लोग इतना भर रहे होंगे, ठीक है। एक मिनट में वो लोग इतना भर रहे होंगे टैंक का, ठीक है, वो टैंक का इतना भर रहे होंगे, तो टोटल कितना भर रहे होंगे। देखो जब हम लोग इस तरीके के करेंगे तो ये आ जाता है आपका sixty, that will give us twenty plus, uh, thirty plus twenty, that will give us fifty upon, uh, three to जा सिक्स, थ्री टू जा six, uh, fifty plus, uh, three plus two, that is not give us fifty. रुक जाओ, रुक जाओ, थोड़ा सा मिस्टेक हो रहा है। One by twenty plus one by thirty, that will give us sixty, uh, here will be three plus two, that will be five upon sixty, that will give us one by twelve. तो वो एक मिनट में एक बाई बारह पार्ट भर रहे होंगे, एक मिनट में वो एक बाई बारह पार्ट भर रहे होंगे, तो उनको टोटल पार्ट भरने में कितना मिनट लगेगा, वो बारह मिनट लगेगा। एक मिनट में अगर वो बार-, बारह पार्ट भर रहे हैं तो बारह पार्ट भरने में कितना पार्ट लगेगा, वो उसको एक मिनट मतलब एक, एक लगेगा, ठीक है। इसी के जस्ट ऑपोजिट हो जाता है, जब वन बाई ट्वेल्व हो जाता है ना तो उसको जस्ट ऑपोजिट कर दो, वही आंसर आ जाता है। तो वन बाई ट्वेल्व को अगर हम ऑपोजिट कर देते तो आंसर आ जाता है ट्वेल्व मिनट्स। ट्वेल्व मिनट्स उसको लगते हैं टोटल इस टैंक को दोनों को एक साथ भरने में, ठीक है। चलो आगे देखते हैं अगला सवाल। Each of the six different faces of a cube have been coated with a different color, that is V I B G Y O, ठीक है, इस, इस तरीके से दिया गया है। Following the information, the colors, ये कुछ कुछ इंफॉर्मेशन दिया हुआ है, लेकिन और क्वेश्चन क्या पूछा है, क्वेश्चन पूछा है what is the face opposite to the colour with O. देखो जब कभी भी ऑपोजिट बताना हो ना, कलर ऑपोजिट ऑफ ओ, तो ये देख लेना कि क्या दो एडजेसेंट साइड हमें दिए हैं जो दोनों, मतलब मान लो ओ दिया है, ठीक है। देखो एक एग्जांपल से आपको समझाता हूँ। देखो फर्स्ट लो और थर्ड लो, ठीक है, ओके, फर्स्ट लिया और थर्ड लिया, उसमें हमें क्या क्या मिला कि वाई, ओ और बी जो है ये तीनों एडजेसेंट फेसेस हैं, ये तीनों एक दूसरे के फेसेस हैं, मतलब एडजेसेंट मतलब ये एक फेस हुआ, ये एक फेस हुआ, ये एक फेस हुआ, तो ये तीनों एडजेसेंट हुए, मतलब यहाँ पर वाई होगा, यहाँ पर ओ होगा, यहाँ पर बी होगा, ठीक है, ये तीनों एडजेसेंट फेसेस हैं, ठीक है। और बी, जी और वाई भी एडजेसेंट फेसेस हैं, मतलब क्या हो गया कि बी और वाई एडजेसेंट है और एक और जी भी आया, तो ऐसा कौन सा पोजीशन होगा जहां पर वाई और बी दोनों टच कर रहे होंगे एक्सेप्ट दिस पोजीशन, वो होगा जस्ट वाई, वाई और बी को जो यहाँ पर इस, इस सेक्शन में जो आ रहा होगा, जो जस्ट इसके ऑपोजिट में आ रहा होगा, वो सेक्शन ऐसा होगा जो वाई को भी टच कर रहा होगा और बी को भी टच कर रहा होगा, जी बिल्कुल। तो वो सेक्शन क्या है, वो सेक्शन है जी, ठीक है। तो यही पूछा है the colour B G Y are on adjacent faces, मतलब यहाँ पर वाई है, यहाँ पर बी है और यहाँ पर जी है, तो ओ और जी जो होंगे ना वो हमेशा एडजेसेंट होंगे। जब कभी भी एडजेसेंट फेसेस दिए हों, देखो ये दो एडजेसेंट फेसेस दिए हैं और इन दोनों एडजेसेंट फेसेस में अगर दो कॉमन हो, जैसे वाई कॉमन है, वाई कॉमन है, बी कॉमन है, बी कॉमन है, तो ब-, जो तीसरा फेस बच जाता है ना वो हमेशा ऑपोजिट होंगे, जैसे ओ और जी ऑपोजिट होंगे, ये बात याद रखना, ठीक है।
ये बात समझ में आई? अगर ये दोनों कॉमन दिए हैं, ये दोनों कॉमन दिए हैं, तो जो दूसरा नंबर दिया होगा ना, जैसे दूसरा जो भी कुछ दिया होगा, ओ दिया होगा, जी दिया होगा या कुछ भी दिया होगा, वो दोनों हमेशा ऑपोजिट होंगे, ये बात याद रखना। तो ओ का ऑपोजिट कौन होगा, वो होगा जी, ठीक है। ये एक सिंपल फॉर्मूला है, अगर तुम्हें पता होगा तो तुम अच्छे से कर लोगे। चलो आगे बढ़ते हैं अगला सवाल की तरफ। Some of the following statement follow two conclusion. देखो दो कंक्लूजन है, some men are great, some men are wise. देखो सम सम लिखा है, some men are great, some men are wise. अब कंक्लूजन क्या लिखा है, मैन आर इधर ग्रेट और वाइज। ऐसा कहीं लिखा है कि some men are great and rest are wise? यहां पर कहीं पे भी लिखा है कि रेस्ट, रेस्ट लिखा है क्या? नहीं लिखा है ना, तो ये स्टेटमेंट नहीं हो सकता, ठीक है। Some men are neither great nor wise, ऐसा कहीं लिखा है क्या? Some men are great, some men are wise and some are none, some are none, ऐसा कहीं लिखा है क्या? नहीं लिखा है ना। तो हमें अपने से कुछ भी कंक्लूजन नहीं निकालना है, जो स्टेटमेंट दिया है उसी से कंक्लूजन निकालना है। तो ये भी हटा दो, तो दोनों ही स्टेटमेंट गलत हो जाते हैं, ठीक है। चलो आगे बढ़ते हैं, अगला सवाल की तरफ देखते हैं। 56 नंबर सवाल, some claim to have seen UFO, कुछ ने यूएफओ देखा है। Life on other heavenly bodies is considered to be a possibility, इसका यूएफओ से कोई रिलेशन नहीं है। देखो फर्स्ट स्टेटमेंट और second statement independent of each other है, ये याद रखना। कहीं पे भी फर्स्ट सेकंड स्टेटमेंट में यूएफओ के बारे में दिया हुआ है क्या? नहीं दिया हुआ ना। सेकंड स्टेटमेंट में कहीं पे भी यूएफओ दिया है? नहीं दिया है। Okay done. Third, voyage to an space is now an establish fact. Third statement जो है फर्स्ट सेकंड दोनों से इंडिपेंडेंट है और सेकंड जो है वो भी थर्ड से इंडिपेंडेंट है। तीनों स्टेटमेंट अपने में इंडिपेंडेंट है, ठीक है। ये बात समझ में आ गई, ओके डन, ठीक है। अब क्या कंक्लूजन निकाला गया है? यूएफओ और हेवनली बॉडीज, कहीं पे भी UFO are and heavenly bodies लिखा है क्या? नहीं लिखा है ना, तो हम खुद से कंक्लूजन नहीं निकालेंगे। UFOs are sent from heavenly bodies, कहीं पे भी लिखा है क्या कि यूएफओ को हेवनली बॉडीज भेजता है? नहीं लिखा है ना, तो नहीं निकालेंगे conclusion. Some living species in other heavenly bodies are more intelligent than man, कहीं पे भी कुछ इंटेलिजेंस के बारे में लिखा है क्या? इस तीनों स्टेटमेंट में कहीं पे भी इंटेलिजेंस के बारे में लिखा है क्या? नहीं लिखा है ना, तो हम इसको भी नहीं कंसिडर करेंगे। C is also gone. D देखो, nothing definite can be said upon UFO. देखो कुछ भी डेफिनेट नहीं कहा जा सकता, क्यों? क्योंकि सम क्लेम्स, कुछ क्लेम करते हैं, कुछ ने डेफिनेटली नहीं कहा है कि उसने यूएफओ देखा ही है, डेफिनेट नहीं है, ओनली क्लेम है, ठीक है, ये बात याद रखना। और जब जहां पर क्लेम होता है वहां पर डेफिनेटली नहीं किया जा सकता, ठीक है, ओके। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? D. Some does not confirm they have seen UFO, some claim to have seen UFO, मतलब वही है ना स्नेक एंड रोप का जो कहानी है कि हमने रोप देखा लेकिन किसी को लगा कि वो स्नेक है, तो ये थोड़ी कहा जा सकता है कि rope is equals to snake, वही बात है, ठीक है। चलो आगे बढ़ते हैं, अगला स्टेटमेंट की तरफ देखते हैं। A B C D, A B C into D E E D is equals to A B C, where A B C D are different digits, ठीक है। ये बात समझ में आई कि अगर हम इन दोनों को मल्टीप्लाई करते हैं तो हमें ये A B C A B C आ जाता है। अब इस स्टेटमेंट में क्या किया जा सकता है कि इस स्टेटमेंट में जब कभी इस टाइप का सवाल हो तो इसको किस तरीके से सॉल्व करें, इस, इसको हमेशा ऑप्शन पुट करके देखा जाता है।
कि जैसे यहाँ पर डी टू जीरो जीरो लिया है तो यहाँ पर zero zero two A B C को मल्टीप्लाई करके देखो क्या ये आ रहा है, क्या नहीं आ रहा है। फिर जीरो वन पुट करके देखो आ रहा है क्या, नहीं आ रहा है। उस तरीके से अगर हम लोग करते हैं तो हमें देखो सी में क्या पता चल रहा है, सी में पता चल रहा है क्या कि दो, दो है, वन और जीरो, वन और जीरो है। तो अगर ए बी सी को वन जीरो जीरो वन, देखो डी ई ई डी, देखो डी में अगर हम लोग वन रखते हैं, डी में वन रखें, ई में जीरो रखें, ई में जीरो रखें, फिर अगेन ई, ई में अगेन जीरो, फिर डी आ गया, तो हमें वन जीरो जीरो वन आता है। उसको अगर हम लोग ए बी सी से मल्टीप्लाई करते हैं तो हमारे पास क्या आता है, C C zero zero and then again C, again फिर B zero zero B, again A, again दो आता है ए जीरो जीरो ए, तो आंसर क्या आ जाता है C B A C B A. तो आपका आंसर क्या आ जाता है A B C A B C A B C A B C. तो आंसर क्या आ जाता है आपका सी आ जाता है। जब आप वन जीरो जीरो वन रखते हैं डी ई डी में, तब आपका आंसर जो आता है वो आता है A B C A B C. ठीक है, इसको इस तरीके से इनपुट करके देखना पड़ता है, तो इसका आंसर क्या आ जाता है वन जीरो जीरो वन। ठीक है, आगे देखते हैं अगला सवाल। The, the year wise price commodity की बताना है, the price of commodity in the nineteen nineties, nineteen nineties में बताना है। तो नाइनटीन नाइनटीज़ मतलब ये वाला लाइन, ये वाला लाइन, ठीक है। और टेन का लाइन कहाँ पे आ रहा है, वो यहाँ पर आ रहा है। ट्वेंटी का लाइन कहाँ पर आ रहा है, वो यहाँ पर आ रहा है। तो नाइनटीन नाइनटीज़ में कहाँ पर है, कुछ टेन और ट्वेंटी के बीच में, टेन और ट्वेंटी के बीच में कहीं पर आ रहा है। देखो यहाँ पर नाइनटीन नाइनटीज़ है, टेन और ट्वेंटी के बीच में कहीं पर आ रहा है। तो जो price of commodity must have been ten, नहीं, मस्ट हैव बीन ट्वेल्व, क्या यहाँ पर लिखा है कि ये इज इक्वल्स टू ट्वेल्व, नहीं लिखा है ना, ये नहीं लिखा है ना, तो हम खुद से स्पेकुलेट नहीं करेंगे। Must have been between anywhere between ten and twelve, यही स्टेटमेंट है। ठीक है, चलो आगे बढ़ते हैं अगला स्टेटमेंट की तरफ। Fifty nine, a portion of expenditure was, uh, the portion of expenditure on various items by two families. ठीक है, दो फैमिलीज का एक्सपेंडिचर दिया हुआ है। एक फैमिली का एक मंथली इनकम कितना है, दो हज़ार है, बीस हज़ार है। बीस हज़ार में से वो फिफ्टी परसेंट फूड में देता है। बीस हज़ार का फिफ्टी परसेंट मतलब कितना हो जाता है, वो दस हज़ार रुपये फूड में स्पेंड करता है। ठीक है, और दूसरे फैमिली का जो मंथली एक्सपेंडिचर वो कितना है, एक लाख है। एक लाख में से वो फूड में कितना एक्सपेंड करता है, वो वन टेन परसेंट करता है। तो एक लाख का टेन परसेंट कितना होता है, that is also equals to ten thousand. तो वो भी दस हज़ार स्पेंड कर रहा है, वो भी दस हज़ार, फैमिली ए भी दस हज़ार स्पेंड कर रहा है और फैमिली बी भी दस हज़ार स्पेंड कर रहा है। ठीक है, अब देखते हैं क्या लिखा गया है। From this chart we can conclude that family A spend more money on food than family B. क्या ए जो है, ये ए के ग्राफ है, ये बी का ग्राफ है, तो ए जो है बी से ज़्यादा स्पेंड कर रहा है क्या? नहीं, दोनों इक्वल कर रहे हैं, दोनों दस दस हज़ार कर रहे हैं। ठीक है, B spend more money than A, नहीं, ये भी स्टेटमेंट गलत है। A and B spend the same amount of same amount on food. देखो फूड में भी ये पचास परसेंट दस हज़ार हो रहा है, इसका भी एक लाख का दस परसेंट दस हज़ार हो रहा है, तो दोनों सेम अमाउंट फूड कर रहे हैं, तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, वो हो जाएगा सी। ठीक है, ओके डन। अगला सवाल सिक्सटी नंबर सवाल, Usha run faster than Kamla, Usha जो है वो कमला से फास्टर रन करती है। Preeti run slower than Swati, Preeti जो है वो स्वाति से स्लो रन करती है, ठीक है। मतलब क्या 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 इक्वेशन बैठेगा। और Swati run slower than Kamla, Swati जो है स्लोअर देन कमला दौड़ती है। सबसे पहले Usha run faster than Kamla, Usha जो है वो कमला से फास्टर रन करती है, ठीक है, कमला से फास्टर रन करती है, यहाँ पे के लिख दिया। फिर Preeti run slower than Swati, Preeti run slower than Swati, मतलब प्रीति जो है वो स्लोअर देन स्वाति दौड़ती है, स्वाति यहाँ पर होगी और प्रीति जो है वो स्लोअर दौड़ेगी, यानी स्वाति जो है वो प्रीति से ज़्यादा तेज दौड़ेगी। Swati run slower than Kamla, मतलब कमला जो है वो स्वाति से भी कम स्पीड में दौड़ेगी और कमला से तेज कौन दौड़ता है, वो दौड़ती है उषा। तो ये आपका एक इक्वेशन बैठ जाता है, ठीक है। Who is the slowest runner, सबसे स्लोएस्ट कौन है, वो पी है, पी कौन है, प्रीति है, ठीक है, प्रीति आपका स्लोएस्ट रनर होगी। अगला सवाल देखते हैं 68, between 6 PM and 7 PM the minute hand of the clock will be ahead of the hour hand by 3 minutes. देखो 3 मिनट से मिनट हैंड जो है वो क्लॉक हैंड से 3 मिनट से अहेड होगा। ओके डन। ये 6 और 7 के बीच का समय है, तो ऐसा कौन सा समय होगा जिसमें वो 3 मिनट अहेड होगा, ठीक है, 3 मिनट अहेड निकालना है। देखो अगर इसका दो तरीका है, एक तरीका है कि आप तो घड़ी आप खुद लेके जाओ घर में वहाँ पर और वहाँ पर घुमा के देख लो, घड़ी अलाउड होता है, ठीक है, और घड़ी घुमा के देख लोगे तो ये आपका, देखो अगर एथिक्स के हिसाब से देखा जाए तो हाँ हाँ ये गलत है, लेकिन अगर लॉ के हिसाब से देखा जाए तो वो सही है, ठीक है। आप घड़ी यूज़ कर सकते हो और घड़ी में आप कुछ भी कर सकते हो, ठीक है। तो आप घड़ी वहाँ पे लेके जाओ एग्जामिनेशन हॉल में, वहाँ घुमा के देख लो, ठीक है। एनालॉग क्लॉक लेके जाना वो अलाउड होता है, ठीक है। एक चीज़ तो ये होती है, और दूसरा चीज़, दूसरा चीज़ होता है कि आप देखो मोटा मोटा इसको निकाल के देखो, देखो 6 और 15, 6:15 कितने बजे होता है, 6:15 कुछ इस तरीके से होता है, 6:15 कुछ इस तरीके से होता है। इन दोनों के बीच में क्या 3 मिनट का डिफरेंस है क्या? नहीं, 15 मिनट का डिफरेंस दिखता है हमको, लगभग लगभग 15 मिनट का डिफरेंस। 6 और 18 के बीच में मतलब लगभग यहाँ कहीं पे, तो वही बारह, बारह, साढ़े बारह मिनट का डिफरेंस दिख रहा है हमको, ठीक है। 3 मिनट का डिफरेंस दिख रहा है क्या? नहीं दिख रहा। 6:36 कुछ नहीं बोला जा सकता, ठीक है। 6:48, देखो 6:48 कैसे बचता है, 6 ऐसे बचता है और 48 ऐसे बचता है, तो लगभग लगभग कुछ इस तरीके से बैठता है। तो ये इन दोनों के बीच में क्या पन-, 3 मिनट का डिफरेंस दिख रहा है क्या? नहीं, नहीं दिख रहा है। तो ये भी गलत हो गया, ये भी गलत हो गया, ये भी गलत हो गया। इसका आंसर क्या हो जाएगा? सी हो जाएगा। लेकिन अगर आप बोलोगे सर ना मैं कॉमन सेंस भी नहीं लगाना चाहता हूँ, मैं घड़ी भी नहीं लेके गया हूँ, सर मुझे कोई फॉर्मूला बताओ जिससे इस क्वेश्चन को सॉल्व किया जा सकता है, तो चलो मैं फॉर्मूला भी बता देता हूँ। मान लो ये तो चलो ये तो एक लक की बात है कि इस टाइप का क्वेश्चन आ गया, लेकिन अगर आपको फॉर्मूला पता होगा तो if and but आपको इस टाइप के क्वेश्चन सारे तरीके से आप सॉल्व कर पाओगे, ठीक है। तो सबसे पहले अगर हमें एंगल का फॉर्मूला बताना है कि एंगल के बीच में कोई भी आवर और मिनट के बीच में एक एंगल बनता है, उस एंगल का फॉर्मूला क्या होता है? एंगल का फॉर्मूला होता है थर्टी इंटू एच, एच मतलब आवर, जैसे छः बज रहा है तो थर्टी इंटू सिक्स और मिनट को, मिनट को कैसे लिखेंगे, minus thirty into H minus eleven upon two, eleven upon two into M, M मतलब मिनट्स। ये आपका एंगल का फॉर्मूला होता है, ये आपका एंगल का फॉर्मूला होता है जो एक आवर और मिनट के बीच में बनता है। एक्चुअली ये फॉर्मूला इसलिए दिया गया है, ये इसलिए दिया गया है क्योंकि देखो 6 से लेके 7 बजे के बीच में वो जो आवर हैंड है, 6 से लेके 7 के बीच में जो आवर हैंड है वो भी तो 6 से 7 की तरफ जाता है। तो वो जब 6 से 7 की तरफ जा रहा होता है, मान लो एक ये एक घड़ी है, ठीक है, ये एक घड़ी है और यहाँ पर 6 बज रहा है और यहाँ पर 7 बज रहा है, ठीक है। तो ऐसा तो है नहीं कि अभी 6 बज रहा है और छः बज के फिफ्टी नाइन मिनट में वो 6 बजे तक था और द-, जैसे ही 7 बजा वो अचानक से 7 पे पहुंच गया, नहीं होता ना, वो भी धीरे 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 करके वो भी मूव कर रहा होता है। तो उसी को सॉल्व करने के लिए ये एक फॉर्मूला दिया गया है, ठीक है, उसी को सॉल्व करने के लिए एक फॉर्मूला दिया है ये वाला, ठीक है। तो ये फॉर्मूला अगर आप यूज़ करते हो तो भी आपका आंसर निकल जाएगा। कैसे निकल जाएगा, देखो सबसे पहले हमें 3 मिनट निकालना है। 3 मिनट जो होता है वो 60 मिनट का 3 मिनट कितना परसेंटेज होता है, देखो थ्री अपॉन सिक्सटी, और कितने डिग्री का एंगल होता है, क्लॉक कितने डिग्री का होता है, वो 360 डिग्री का होता है। तो अगर हम इन दोनों को निकाल देते हैं तो यहाँ पर आ जाता है 60, that will give us two six three ज़ा one eight, sorry, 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 six and six, six, तो it will give us 18 degree. 18 degree का एंगल बनता है। 18 डिग्री का अगर हमें एंगल बनता है तो 18 डिग्री का एंगल बनता है तो हमें ऐसा देखना है कि इन चारों में से कौन सा ऐसा है जिसमें आवर और मिनट के बीच में 18 डिग्री का एंगल बनता है। देखो मैं एक ही एग्जांपल लेता हूँ 6:36 का। 6:36 में देखो six, six into thirty, hour into thirty, देखो hour into thirty, okay done, minus eleven upon two into minutes, minutes कितना है 36, मिनट्स 36, इन दोनों को काटा तो ये आपका बन जाता है 18, ठीक है। Eighteen into eleven, eighteen into eleven आपका आ जाता है, eighteen into eleven, eighteen into eleven आपका आ जाता है 198, ठीक है, 198, और सिक्स इंटू थर्टी आपका आ जाता है 180। इन दोनों को अगर हम लोग माइनस करते हैं तो हमारे कितना आंसर आ जाता है माइनस एटीन। देखो माइनस एटीन आया तो कुछ लोग बोलेंगे सर यहाँ पे तो हमें प्लस एटीन चाहिए, यहाँ पे माइनस एटीन आया। माइनस एटीन का मतलब होता है कि वो एंटी क्लॉकवाइज डायरेक्शन में है, माइनस का मतलब होता है कि वो एंटी क्लॉकवाइज डायरेक्शन में है, और प्लस एटीन का मतलब होता है कि वो क्लॉकवाइज डायरेक्शन में है। माइनस और प्लस में बस जब डिग्रीज में देखा जाए तो इसका सिर्फ यही मतलब होता है, ठीक है। तो इसका आंसर क्या हो जाता है, वो हो जाता है सी, ठीक है। देखो आपको मैंने दोनों तरीके, तीनों तरीके से सॉल्व करने का बता दिया है। अगला सवाल की तरफ बढ़ते हैं जो 69 सवाल है, ठीक है। There are 5 task and 5 person, 5 task है और 5 पर्सन है। Task 1 can not be assign to either person 1 और पर्सन 2। टास्क 1 जो है ना पर्सन, देखो 5 टास्क है 5 पर्सन है, तो 5 टास्क का पहले बॉक्स बना लेते हैं, ठीक है। 1 2 3 4 5, ठीक है। टास्क 1 जो है ना पर्सन 1 को दिया जा सकता है ना पर्सन 2 को दिया जा सकता है, ठीक है, ओके डन। टास्क 1 हम दोनों, हम किसी को भी नहीं दे सकते, ओके ठीक है।
Task 2 must be assign to either person 3 और पर्सन 4। सबसे पहले हमें टास्क 2 को कंप्लीट करना चाहिए। देखो 1 2 3 4 5, जब कभी भी इस तरीके से एक कंपलसरी स्टेटमेंट दे दिया जाता है ना कि हम या तो इसको या तो इसको, इन दोनों में से किसी को नहीं देंगे, इन दोनों के अलावा किसी को नहीं देंगे, तो सबसे पहला उसी का काम होता है। तो सबसे पहले टास्क 2 का काम होगा। टास्क 2 में या तो पर्सन 3 आएगा या पर्सन 4 आएगा। तो कितनी पॉसिबिलिटीज है टास्क 2 में? वो दो पॉसिबिलिटीज है, कौन कौन? 3 और 4। ओके डन। अब नेक्स्ट पॉसिबिलिटीज क्या आती है? वो आती है टास्क 1 का। टास्क 1 का क्यों? क्योंकि ना तो वो 1 को देगा और ना वो 2 को देगा, ठीक है, ना वो 1 को दे रहा है। ये इस सिचुएशन में यहाँ पर कितने ऑप्शंस बचते हैं हमारे पास? 1 2 3 4 5, ठीक है। इसमें से एक ऑप्शन जो है वो टास्क 2 में ऑलरेडी जा चुका है, टास्क 2 में ऑलरेडी जा चुका है, ठीक है। और एक ऑप्शन मान लो 3 और 4 में से कोई भी एक गया, मान लो 3 गया, ठीक है, और ना 1 और 2 में से किसी को नहीं देगा और 3 भी जा चुका है, तो हमारे पास कितने ऑप्शन बचे टास्क 1 को कंप्लीट करने के? वो बचे 2, ठीक है, 2 ऑप्शन बचे। अब टास्क 3 में कितने ऑप्शन बचे? एक मान लो कोई भी, कोई मान लो यहाँ पर कितने ऑप्शन बचे, सबसे पहले 1 बचा, 2 बचा, ठीक है, 3 2 में चला गया तो 3 नहीं आ सकता, 4 जो है वो 1 में चला गया, मान लो 4 1 में चला गया, तो बचा कितना? 5। तो हमारे पास कितने ऑप्शन बचे टास्क 3 को करने के लिए? वो बचे 3 ऑप्शंस। फिर टास्क 4 में 2 ऑप्शन बचेंगे और टास्क 5 में एक ही ऑप्शन बचेगा, ठीक है। तो टास्क 1 में कितने ऑप्शन है? 2, टास्क 2 में कितने ऑप्शन है? 2, टास्क 3 में कितने ऑप्शन है? 3, टास्क 4 में कितने ऑप्शन है? दैट इज 2। तो आपके टोटल ऑप्शंस कितने बच गए? 2 into 2 into 3 into 2, that will give us, that will give us to 24। 2 into 2, 2 into 2 that is 4, 3 into 6 that 3 into 2 is that is 6, 6 into 4 that is 24। तो आंसर क्या आ जाता है आपका? 24। समझ में आया कि किस तरीके से मैंने इसको पूरे एक्सप्लेन किया है, ठीक है। अगर आपको समझ में नहीं आता हो तो हमें आप कमेंट सेक्शन में ज़रूर बता देना। आगे एक सवाल देखते हैं, 17 नंबर सवाल। The monthly income of Peter and Paul are in ratio of four is to three and their expenses are in ratio of three is to two, ठीक है। If each save 6000 at the end of the month, देखो 6000 रुपये वो at the end of the month वो दोनों बचाते हैं, ठीक है। अब हमें ये पता करना है कि देयर मंथली इनकम्स कितने हैं, मंथली इनकम्स कितने हैं। सबसे पहला अगर हमें इक्वेशन निकालना है, सबसे पहला इक्वेशन क्या है कि उन दोनों का मंथली इनकम कितना है, फोर एक्स और थ्री एक्स है, ठीक है। मंथली उनका इनकम्स है फोर एक्स और थ्री एक्स, और वो लोग एक्सपेंस कितने करते हैं, वो लोग थ्री वाई और टू वाई एक्सपेंस करते हैं, ठीक है, थ्री वाई और टू वाई। तो एक चीज़ समझ में आ गई कि जो उनका इनकम है और जो उनका खर्चा है उन दोनों को अगर हम लोग बच-, दोनों को माइनस कर लेते हैं तो दोनों में छः हज़ार छः हज़ार रुपये आता है, ठीक है। मतलब four x minus three Y is equal to six thousand rupees और three x minus two Y is equal to six thousand rupees, यही तो लिखा है। देखो their expenses are in ratio इतना, if they save six thousand at the each of the month, छः हज़ार रुपये वो लोग हर मंथ बचा ही रहे हैं। तो हमारे पास दो इक्वेशन, दो, दो प्रॉब्लम, दो इक्वेशन आ गए हैं, ठीक है। दो अलजेब्रिक एक्सप्रेशन, दो, दो आ, दो स्टेटमेंट्स आ चुके हैं। तो इसको इजीली हम लोग एक्स और वाई हम लोग निकाल सकते हैं। कैसे एक्स और वाई हम लोग निकाल सकते हैं? अगर हम इन दोनों में इसमें टू मल्टीप्लाई करते हैं, इसमें थ्री मल्टीप्लाई करते हैं, तो कितने आ जाते हैं? तो हमें आ जाता है eight x minus six y और नीचे आ जाता है आपका minus nine x minus six y, ठीक है, minus six y is equals to twelve thousand, twelve thousand और is equals to eighteen thousand, ठीक है। आप अब इसको अगर हम लोग इन दोनों को माइनस कर देते हैं, इन दोनों इक्वेशन को, फर्स्ट इक्वेशन और सेकंड इक्वेशन को माइनस कर देते हैं, तो अगर हम इन दोनों को माइनस करते हैं तो हमारे पास क्या आंसर आता है? तो यहाँ पर माइनस आ जाएगा, ये माइनस का प्लस हो जाएगा, ये प्लस का माइनस हो जाएगा, तो हमारे कितना आ जाएगा minus x is equals to, ये दोनों कट जाएंगे, इन दोनों को आ जाएगा कितना सिक्स थाउजेंड, ठीक है। तो माइनस माइनस कट जाएंगे तो एक्स इक्वल्स टू कितना आ जाएगा सिक्स थाउजेंड हो जाएगा। एक्स जब हमारे पास सिक्स थाउजेंड आ जाएगा, तो एक्स जब सिक्स थाउजेंड आ जाएगा तो मंथली इनकम कितना है उनके four is to three, four x और थ्री एक्स है, तो फोर इंटू सिक्स थाउजेंड और three x in three into six thousand that is twenty four thousand और सिक्स थ्री ज़ा एटीन that is अट्ठारह हज़ार। तो चौबीस हज़ार और अट्ठारह हज़ार उनके मंथली इनकम हो जाएंगे। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा ए। बात समझ में आई? चलो आगे बढ़ते हैं अगला सवाल। Two cities A and B are 360 kilometres apart. A और बी जो है वो 360 किलोमीटर अपार्ट है। A car travels from A to B at the speed of 40 kilometre per hour and return to A with an speed of 60 kilometre per hour. What is the average speed of the car? अब हमें एवरेज स्पीड निकालना है। ए से बी जा रहा है और बी से वापस ए आ रहा है, ठीक है। तो A to B and returning B to A, ठीक है, बी से वापस ए की तरफ आ रहा है। यहाँ पर वो 360 किलोमीटर चला, यहाँ पर वो 360 किलोमीटर चला। एवरेज स्पीड का फॉर्मूला क्या होता है? Average speed equals to, average speed is equals to total distance, total distance upon total time, total distance upon total time, ठीक है। टोटल डिस्टेंस कितना ट्रैवल किया, एक तो 360 इधर जाने में और 360 वापस आने में, दैट इज 720, 720 वो टोटल डिस्टेंस ट्रैवल कर चुका है। अब टोटल टाइम कितना लिया, पहले वाले में स्पीड में, पहले वाले का जो स्पीड है, पहले वाले का जो स्पीड है उसको अगर हम लोग डिस्टेंस से डिवाइड कर देते हैं दैट इज 360 अपॉन 40, तो ये आपका टाइम निकल जाएगा, ये आपका, ये आपका टाइम निकल जाएगा, that will give us 9। और दूसरे वाले में 360 अगेन वो 360 किलोमीटर वापस आया, लेकिन उसकी स्पीड कितनी थी इस बार 60 की स्पीड में थी, तो उसको 6 घंटे लगे। तो एक बार में 9 घंटे लगे, एक बार में 6 घंटे लगे, तो टोटल कितने घंटे लगे, 15 घंटे लगे। तो इन दोनों को प्लस करेंगे तो 15 आ जाएगा। तो टोटल टाइम कितना लगा 15, और टोटल डिस्टेंस कितना चला 720। दोनों को डिवाइड कर देते हैं तो हमारे आंसर कितना आ जाता है, हमारा आंसर आ जाता है 48, हमारा आंसर आ जाता है 48। तो आंसर क्या आ जाएगा 48, ठीक है। चलो आगे बढ़ते हैं, अगला सवाल की तरफ देखते हैं। देखो ये एक इक्वेशन दिया हुआ है, ठीक है। A B C D A B C D E F are cousins, ठीक है। No two cousins are of same age, कोई भी दो सेम एज के नहीं है। All have birthday on the same day of the same month, सबका एक ही दिन एक ही समय में बर्थडे है, ठीक है, ओके डन। द यंगेस्ट जो है, जो यंगेस्ट है वो 17 ईयर्स ओल्ड का है और जो ओल्डेस्ट है वो 22 ईयर्स ओल्ड का है, ठीक है। और ओल्डेस्ट कौन है, वो ई है, ठीक है। ओल्डेस्ट कौन है, वो है ई, ठीक है। ई हमारा ओल्डेस्ट हो जाता है। और ये कितने साल का है, वो 22 साल का है, ठीक है। अब जो छोटा है, सबसे छोटा है वो है 17 साल का, ठीक है, done. F is somewhere between B and D, F जो है वो बी और डी के बीच में है, ये बात समझ में आ गई। मतलब एफ अगर यहाँ पर है तो हो सकता है बी यहाँ पर हो और डी यहाँ पर हो, या फिर ऐसा भी तो हो सकता है कि डी यहाँ पर हो और बी यहाँ पर हो, ये भी तो एक पॉसिबिलिटीज है जी बिल्कुल। तो एफ इन दोनों के बीच में भी हो सकता है और इन दोनों के बीच में भी हो सकता है, ठीक है, ओके डन। एफ जो है इन दोनों के बीच में है, ठीक है। A is older than B, A जो है वो बी से बड़ा है, यानी ए कहीं पे भी यहाँ कहीं पे आएगा। क्यों? अगर यहाँ पर आएगा तो भी इस सिचुएशन में भी वो ए बी से बड़ा है और इस सिचुएशन में भी ए जो है बी से बड़ा है, ठीक है। ए जो है वो इस साइड आ गया, ठीक है। और C is older than D, अब सी को भी यहाँ कहीं पे आना पड़ेगा, ठीक है, सी को भी यहाँ कहीं आना पड़ेगा। सी को यहाँ क्यों आना पड़ेगा, क्योंकि सी अगर इस साइड आता है तो भी वो बी से बड़ा है और यहाँ पे भी डी से, इस सिचुएशन में भी वो डी से बड़ा है, ठीक है, दोनों में वो डी से बड़े हैं, ठीक है, सी। और A is 1 year older than C, A जो है वो सी से बड़ा है, तो मतलब ए भी, ए जो है वो सी से बड़ा है, देखो ए सी से बड़ा है, ठीक है। तो हमारे क्या क्या इक्वेशन बैठ जाती है, एक इक्वेशन बैठती है E A C B F and D, another equation is E A and C B sorry D F and B, ठीक है, डी एफ एंड बी, ठीक है, ठीक है, दो इक्वेशन बैठ जाती है। अब इसके बाद हम लोग देखते हैं कि जो सबसे बड़ा है वो 22 साल का है और जो सबसे छोटा है वो 17 साल का है, ठीक है, चाहे वो डी हो चाहे वो बी हो, लेकिन दोनों में से कोई भी एक है जो 17 साल का है। तो फिर अगर हम लोग इसको लीनियर वाइज अगर हम लोग सजाएं तो कैसे आता है, 21 साल, 20 साल, 19 साल, 18 साल एंड 17 साल। तो इस तरीके से इक्वेशन बैठती है। अब इसमें से कौन सी एक पॉसिबिलिटी है, ठीक है। D is 20 years old, क्या डी 20 साल का है? नहीं, ना तो इस सिचुएशन में ना इस सिचुएशन में, दोनों में से किसी भी सिचुएशन में डी 20 साल का नहीं हो सकता। यहाँ पर डी कितने साल का है, वो 19 साल का है। यहाँ पर डी कितने साल का है, वो 17 साल का है। तो डी 20 साल का तो नहीं हो सकता, तो ये हटा दो। एफ, अब तीनों इक्वेशन में एफ दिया है, एफ की एज बता दो। एफ चाहे इस सिचुएशन से जाए चाहे वो इस सिचुएशन से जाए, दोनों में एफ की जो एज है वो 18 ही है। एफ चाहे किसी भी सिचुएशन से जाए, इस सिचुएशन से जाए चाहे इस सिचुएशन से जाए, ठीक है, दोनों में एज कितना है, 18 है। तो F is 18 years old, F जो है 18 ईयर्स का ही है, ठीक है, ये एक पॉसिबिलिटी है और यही एक पॉसिबिलिटी हो सकती है, ठीक है। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, बी, ठीक है। Next, how many number of logical possibles orders of all six cousins in term of increasing age, कितने टाइप्स के पॉसिबल अरेंजमेंट हो सकते हैं, कितने ऑर्डर्स हो सकते हैं, दो ऑर्डर्स हो सकते हैं, या तो ये ऑर्डर हो सकता है या ये ऑर्डर हो सकता है, तो दो ऑर्डर हो सकते हैं। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, 2। बस समझ में।
चलो आगे बढ़ते हैं, अगला सवाल। ये देखो, ये वाला जो सवाल है, in an society it is customary for friends of the same sex to hug and friends of the opposite sex to shake hands when they meet. ठीक है, जब कभी भी आ, महिला महिला मिलती हैं तो वो हग करती हैं, और जब कभी भी महिला और आ, एक पुरुष मिलता है तो वो हाथ मिलाते हैं। ठीक है, ये बात समझ में आ गई। अब इसके बाद क्या पूछा है कि a group of friends meet in a party, there were 24 handshakes. देखो 24 हैंडशेक्स थे, 24 हैंडशेक्स मतलब दोनों ऑपोजिट सेक्स के थे, मतलब महिला और फीमेल थी, महिला और मेल थे। ठीक है, तो अगर जब कभी भी जब ऑपोजिट सेक्स होते हैं, ऑपोजिट सेक्स होते हैं तो वहाँ हैंडशेक होता है, और हैंडशेक मतलब 24 है, तो 24 किस तरीके से हो सकता है, या तो देखो 24 मेल हो और एक फीमेल हो तो 24 into one equals to twenty हो जाता है, या जस्ट इसके ऑपोजिट एक मेल हो और 24 फीमेल हो। ठीक है, या फिर इसके अलावा क्या क्या और, और क्या हो सकता है, या तो 8 मेल हो और, और 3 फीमेल हो तो भी 24 आ जाएगा, या फिर 6 मेल हो और 4 फीमेल हो तो भी आ जाएगा, या फिर 12 मेल हो और 2 फीमेल हो तो भी। जस्ट ये तीन, ये, ये सारे इक्वेशंस आपके सामने बैठ सकते हैं। अब इसमें आपको क्या करना है कि परम्यूटेशन एंड कॉम्बिनेशन में से कॉम्बिनेशन लगाना है। ठीक है, जब आप कॉम्बिनेशन पढ़ लोगे तो आपको समझ में आ जाएगा कि कहाँ पे परम्यूटेशन लगाना है और कहाँ पर कॉम्बिनेशन लगाना है। और जब आप कॉम्बिनेशन लगाओगे तो twenty four C one, twenty four C one और twenty four, one C one जब आप लगाओगे तो आपका इनमें से कोई भी आंसर नहीं आएगा। फिर आप इसमें लगाओगे तो भी कोई आंसर नहीं आएगा इनमें से। जब आप 6 और 4 का कॉम्बिनेशन और परम्यूटेशन लगाओगे तो क्या आएगा कि सिक्स सी टू लगाओगे plus, plus four C two लगाओगे तो आपका आंसर कितना आ जाएगा। देखो सिक्स सी टू मतलब six into five upon two plus four, four into three upon two, तो दोनों को जब आप करोगे तो कितना आ जाएगा, फाइव थ्री ज़ा फिफ्टीन और फोर टू जा, तो यहाँ पर टू, थ्री टू जा सिक्स, तो आपका कितना हो जाएगा 21। तो आंसर यहाँ पर 21 हो जाएगा। तो ये एक पॉसिबिलिटी हो सकती है। ठीक है, इस टाइप के सवाल को इस टाइप, इस तरीके से किया जा सकता है, कॉम्बिनेशन और परम्यूटेशन को लगा के। ठीक है, चलो आगे बढ़ते हैं, अगला सवाल की तरफ देखते हैं। ये लास्ट 6 क्वेश्चन हैं, इसको जल्दी जल्दी हम लोग सॉल्व करने की कोशिश करते हैं। Two men Anil and David and two women Shabnam and Rekha are in sales group. ठीक है, सेल्स ग्रुप में है। Only 2 person can speak Tamil. देखो 2 परसेंट तमिल बोलेगा, ठीक है। The other 2 person can speak Marathi, मतलब दो, only 2 person can speak Tamil, only 2 person can speak Marathi. ये भी बात समझ में आ गई, ठीक है। Only 1 man and 1 woman can drive a car. और कौन कौन ड्राइव कर सकता है, both Rekha and David can drive. तो 1 मैन में कौन हो गया, डेविड हो गया, और 1 वुमेन में कौन हो गया, रेखा हो गया। ठीक है, तो Rekha and David can drive a car, और सिर्फ यही दोनों ड्राइव कर सकते हैं। ठीक है, उसके अलावा और कोई ड्राइव नहीं कर सकता। यानी क्या, अनिल और Shabnam can not drive car. ठीक है, अनिल और Shabnam can not drive car. Anil speak, Shabnam speaks Marathi और अनिल स्पीक्स तमिल। देखो अनिल जो है वो मराठी, अनिल जो है वो तमिल बोलता है और अनिल ड्राइव नहीं कर सकता। शबनम मराठी बोलती है और वो ड्राइव नहीं कर सकती है। तो रेखा हो सकता है या तो मराठी बोल रही हो या आ, वो तमिल बोल रही हो, रेखा या तमिल बोलेगी या मराठी बोलेगी। सेम डेविड जो है या तमिल बोलेगा या मराठी बोलेगा, दोनों सेम लैंग्वेज नहीं बोलेंगे। क्यों? क्योंकि एक एक लैंग्वेज पहले ही किसी किसी ने ले लिया। जैसे अनिल ने पहले तमिल ले लिया है और शबनम ने मराठी ले लिया है, ठीक है। तो अब दोनों के पास एक एक ही ऑप्शन बचे हैं, मतलब मराठी के पास भी एक ही ऑप्शन बचा है और, अ, तमिल के पास भी एक ही ऑप्शन बचा है। तो या तो रेखा मराठी बोलेगी या तमिल बोलेगी, या डेविड तमिल बोलेगा या मराठी बोलेगा, दोनों एक ही लैंग्वेज नहीं बोलेंगे। अगर रेखा ने तमिल ले लिया तो डेविड जो है वो मराठी बोल रहा होगा, और अगर म-, डेविड ने तमिल ले लिया तो रेखा जो है वो मराठी बोल रही होगी, ठीक है। तो इस तरीके से इक्वेशन बैठ रहा है, ठीक है। Both the Tamil speakers can drive a car, नहीं भाई बोथ तमिल स्पीकर्स थोड़ी ड्राइव कर रहे हैं। देखो रेखा और डेविड ड्राइव कर रहे हैं और दोनों तमिलियन थोड़ी हैं, या तो एक तमिलियन है और एक मराठियन है, तो ये नहीं हो सकता। Both Marathi can drive a car, ये भी नहीं हो सकता, ठीक है। Both of those who can drive a car speak Marathi, नहीं ये भी नहीं हो सकता कि दोनों मराठी बोल रहे हो, ये भी नहीं हो सकता, ठीक है। उसके बाद one of those who can drive a car speaks Tamil, देखो इनमें से कोई एक ऐसा व्यक्ति होगा जो तमिल बोल ही रहा होगा, ये स्टेटमेंट सबसे सही है। क्यों? क्योंकि इनमें से कोई ना कोई एक ऐसा तो होगा जो तमिल बोल रहा होगा और कोई ना कोई एक ऐसा होगा जो मराठी बोल रहा होगा। तो इन दोनों में से जो ड्राइवर्स हैं उनमें से कोई ना कोई एक तमिल बोल रहा होगा और कोई ना कोई एक मराठी बोल रहा होगा, ठीक है। तो इसका आंसर क्या हो जाता है, वो हो जाता है डी, ठीक है। चलो आगे बढ़ते हैं, अगला सवाल की तरफ देखते हैं। In an plane the line perpend x is, देखो जब कभी भी एक चीज़ बताता हूँ, ये जो सवाल है ना जहाँ पे भी परपेंडिकुलर और पैरेलल की बात आती है, तो कोई भी लाइन अगर मान लो ये इसके परपेंडिकुलर है, ठीक है, और ये अगेन इसके भी परपेंडिकुलर आ रहा है, मान लो ये एक्स है, ये वाई है और ये जेड है, एक्स जो है वाई के परपेंडिकुलर है और जेड भी अगर वाई के परपेंडिकुलर है तो दोनों जो होंगे एक्स और जेड वो दोनों पैरेलल लाइंस हो जाएंगे, ठीक है। अगर दो परपेंडिकुलर लाइन सेम लाइन पे बढ़ रहे हैं तो दोनों, दोनों जो चीज़ें होती हैं वो पैरेलल हो जाती हैं। उसके अलावा अगर यहाँ पर जेड, यहाँ पर जेड डैश है, ठीक है, एक जेड डैश बना लेते हैं, जेड डैश जो है वो वाई के पैरेलल है, वाई के अगर वाई के पैरेलल अगर जेड डैश है तो एक्स के भी वो परपेंडिकुलर होगा और जेड के भी वो परपेंडिकुलर होगा। बात समझ में आई? अगर ये दोनों पैरेलल है तो उसके जस्ट ये बात समझ लो कि जो दो लाइन अगर पैरेलल है, अगर दो लाइन पैरेलल है तो वो सेम लाइन पे एक्स जो एंगल बना रहा होगा वही सेम, मतलब एक्स जो है अगर परपेंडिकुलर होगा तो दूसरा लाइन भी जेड भी परपेंडिकुलर ही होगा, ये याद रखना, ठीक है। ये आप एक बेसिक कंसेप्ट है जो मैंने आपको बता दिया। अब क्वेश्चन पढ़ते हैं। In an plane X is perpendicular to line Y, ठीक है, एक्स जो है वो परपेंडिकुलर है, मान लो ये एक्स है वो परपेंडिकुलर है टू लाइन वाई, ठीक है, लाइन वाई है ये, इसके परपेंडिकुलर है एक्स, ठीक है, okay done. And parallel to line Z, and parallel to line Z मतलब Z जो है वो x के पैरेलल है, ये दोनों एक दूसरे के पैरेलल है, ठीक है, और ये पैरेलल है तो मतलब y के ऊपर भी परपेंडिकुलर बना रहे होंगे, ठीक है, done. Line U is perpendicular to both line V and W। देखो U के बारे में भी नहीं पता और V and W के बारे में भी नहीं पता, ठीक है, लेकिन line X is perpendicular to line V, line X जो है वो लाइन V के परपेंडिकुलर है, लाइन V मान लो ये लाइन V है, ठीक है, लाइन V है, इसके जो लाइन X है वो उसके परपेंडिकुलर है, मतलब लाइन Z भी इसके परपेंडिकुलर हो जाएगा, ठीक है, लाइन Z भी इसके परपेंडिकुलर हो जाएगा, ठीक है, ये भी इसके परपेंडिकुलर हो जाएगा। उसके बाद हम लोगों ने एक चीज़ पढ़ी है क्या, कि लाइन जो U है, U है वो परपेंडिकुलर टू लाइन V है, लाइन V के परपेंडिकुलर जो है वो है U, मान लो ये U आता है, ये U आता है, तो ये V के परपेंडिकुलर है, ये V है, इसके परपेंडिकुलर लाइन U है, ठीक है, और लाइन U जो है W के भी परपेंडिकुलर है, मतलब यहाँ पर भी कहीं पे भी W भी आ रहा होगा, ठीक है, तो ये हमारा एक डायग्राम बन जाता है, ठीक है। अब इसमें से स्टेटमेंट्स पूछा है क्या, कि X U X U and W are parallel, क्या X U और W parallel है? नहीं है, तो ये स्टेटमेंट गलत हो जाता है, ठीक है। X V and Y are parallel, X V and Y क्या पैरेलल है? नहीं है, ये भी नहीं हो सकता, ठीक है। Z V और U are perpendicular to W, देखो Z V और W क्या परपेंडिकुलर है W के? नहीं नहीं, ये भी नहीं हो सकता। देखो V V Y और W are parallel, देखो V Y और W ये तीनों पैरेलल है, जी बिल्कुल ये तीनों पैरेलल है, ये तीनों पैरेलल है, देखो तीनों पैरेलल है, ठीक है, तो इसका आंसर क्या हो जाता है, डी हो जाता है, ठीक है। A cow cost more than four goats, बस लेस देन फाइव गोट्स। काउ जो है वो फोर गोट्स की तरह कॉस्ट करती है और लेस देन फाइव गोट्स की तरह कॉस्ट करती है। अ गोट कॉस्ट बिटवीन 600 से 800, 600 टू 800। देखो which of the following is the most valid conclusion. Cow का सबसे कम दाम क्या हो सकता है? काउ का जो सबसे कम दाम होगा वो फोर गोट होगा। काउ का जो सबसे कम दाम होगा वो फोर गोट होगा। और फोर गोट का जो एक गोट का सबसे कम दाम कितना होगा वो छह सौ रुपये होगा। तो चार गोट का जो सबसे कम दाम होगा वो कितना होगा, चौबीस सौ रुपये होगा। तो चौबीस सौ रुपये जो होगा वो काउ का सबसे कमेस्ट दाम होगा। और सबसे ज्यादा दाम क्या होगा, सबसे ज्यादा दाम होगा that is five goat. Five goat जो है सबसे ज्यादा दाम होगा। और जो फाइव गोट है और एक गोट का जो सबसे ज्यादा दाम क्या है वो आठ सौ रुपये है, इससे ज्यादा तो गोट नहीं जा सकता। और आठ सौ रुपये एक गोट का दाम है। और सबसे ज्यादा कितने गोट बना सकते हैं, पांच गोट बना सकते हैं, that is eight five forty, that is four thousand, ठीक है। तो चौबीस सौ और चार हजार के बीच में एक काऊ आता है, ठीक है। अब काऊ कॉस्ट मोर देन पच्चीस सौ, नहीं ऐसा कहीं नहीं लिखा है, ये चौबीस सौ से लेके चार हज़ार के बीच में है। अब cow cost less than thirty six hundred, ऐसा भी नहीं है, ठीक है। काउ कॉस्ट बिटवीन छब्बीस सौ एंड थर्टी एट हंड्रेड, ऐसा भी नहीं है। अब cow cost between twenty four hundred and four thousand, देखो यही आंसर सबसे सही है, चौबीस सौ और चार हज़ार के बीच में ही आता है, ठीक है। आगे अगला सवाल की तरफ देखते हैं, लास्ट के तीन सवाल है, जल्दी जल्दी देख लेते हैं, ठीक है।
देखो, a society consist of two types of people, two types of people है, ठीक है, fighters and cowards, fighters and cowards. Two cowards are always friends. जो फ्रेंड्स होंगे वो हमेशा कावर्ड्स होंगे, जो डरपोक होंगे हमेशा दोस्त होंगे, ठीक है, ये बात समझ लो, ठीक है। A fighter and a coward, मतलब एक लड़ाकू और एक जो डरपोक, आर ऑलवेज एनिमीज, ठीक है, हमेशा एनिमीज होंगे। तो जहां कहीं भी एनिमी आएगा तो मतलब ये समझ में आ जाएगा कि वो दोनों एक फाइटर एक कावर्ड है, मतलब दोनों सेम ग्रुप के नहीं है, ठीक है। और fighters are indifferent to one another, दो लड़ाकू आपस में एक दूसरे को कुछ फर्क नहीं पड़ता कि तू लड़ाकू है होगा, मैं लड़ाकू हूँ हूँगा, उन दोनों इनडिफरेंट है, एक दूसरे को कोई मतलब नहीं है, ठीक है। अब देखो क्या क्या स्टेटमेंट्स दिया हुआ है, ठीक है। If A and B are enemies, A and B enemies है, एनिमीज कौन कौन हो सकते हैं? देखो सबसे पहले हमें एक टेबल बना लेना चाहिए, ठीक है, एक टेबल बना लेते हैं यहाँ पर, ठीक है, यहाँ पे एक टेबल बन जाता है। अब इसमें क्या क्या बोला गया है कि ए और बी जो है वो एनिमीज है, ठीक है, ए और बी जो है वो एनिमीज है, ठीक है, एनिमीज है। इससे हमें क्या समझ में आता है कि वो लोग कौन से टीम में है, एनिमीज कौन हो सकते हैं? एनिमीज जो होंगे वो हमेशा दो अलग-अलग टीम के होंगे। क्यों? Fighter and cowards are always enemies, मतलब इनमें से कोई एक फाइटर होगा और कोई एक कावर्ड होगा, ठीक है। तो ये दोनों टीम क्या है, वो उन दोनों की टीम क्या है, वो दोनों डिफरेंट टीम में है, ठीक है, दोनों डिफरेंट टीम में है, ठीक है। डिफरेंट टीम में मतलब ए एनिमी भी हो सकता है, बी भी एनिमी, बी, बी ए कावर्ड भी हो सकता है, बी भी कावर्ड हो सकता है, ए स्ट्रॉन्ग मतलब फाइटर भी हो सकता है, बी भी बी भी फाइटर हो सकता है, ठीक है। अब कौन क्या है ये हमें नहीं पता, ठीक है, okay done. C and D are friends, C और डी फ्रेंड्स है, सी और डी फ्रेंड्स है। फ्रेंड्स मतलब क्या होता है, फ्रेंड्स कौन होते हैं, कावर्ड्स। तो टीम कौन से उन दोनों का सेम टीम है, और इससे टीम सेम टीम का मतलब क्या होता है कि सी और डी जो है वो क्या हो जाता है, वो दोनों हो जाते हैं कावर्ड्स, ठीक है, वो दोनों कावर्ड्स हो जाते हैं, ठीक है। उसके बाद E and F are indifferent to each other, E और एफ जो है वो इनडिफरेंट टू ईच अदर है, ई है और एफ है, ये इनडिफरेंट है। इनडिफरेंट कौन होते हैं, जो फाइटर्स होते हैं, सेम टीम में होंगे, ये सेम टीम में होंगे, ठीक है, सेम टीम में होंगे। और ये दोनों क्या होंगे, ये दोनों फाइटर्स होंगे, ये दोनों क्या होंगे, फाइटर्स होंगे, ठीक है, ये दोनों क्या होंगे, फाइटर्स होंगे, ठीक है। तो ई और एफ फाइटर्स है। क्यों फाइटर्स हैं? क्योंकि ये दोनों इनडिफरेंट है टुवर्ड ईच अदर, और इनडिफरेंट कौन है, fighters are indifferent towards each other, ठीक है। A and E are not enemies, देखो ए और ई जो है एनिमीज नहीं है, ए और ई एनिमी नहीं है, तो इसका मतलब होता है कि ए और ई जो है वो अलग-अलग टीम में नहीं है, ए और ई जो है वो अलग-अलग टीम में नहीं है। तो मतलब क्या है कि ए और ई जो है वो सेम टीम में है, ए और ई सेम टीम में है, इसका मतलब होता है कि ए जो है वो फाइटर है, ठीक है, सेम टीम मतलब फाइटर वाली टीम, फाइटर वाली टीम में है। तो एनिमीज कौन-कौन हो सकते हैं, एनिमीज जो अलग टीम में वही एनिमीज होंगे।
एनिमीज कौन हो सकते हैं? या तो दोनों अलग टीम में हो तभी एनिमीज हो सकते हैं, या तो एक फाइटर हो एक कावर्ड हो तभी वो अलग होंगे, नहीं तो, तो वो या तो एक ही टीम, मतलब एनिमीज नहीं है तो वो एक ही टीम के हैं, एक ही टीम के हैं। While B and F are enemies, और बी और एफ जो है वो एनिमीज हैं, मतलब बी जो है वो और एफ से अलग टीम में है, बी एफ से अलग टीम में। देखो बी यहाँ पर है और एफ यहाँ पर है, बी किसमें, कावर्ड्स में आ रहा है, एफ फाइटर में आ रहा है, ठीक है। तो इससे हमें ये, ये चीज़ें समझ में आ गई, ठीक है, ये हमें एक, एक चीज़ समझ में आ गई, ठीक है। अब देखते हैं क्या पूछा गया है। Which of the following statements are correct, कौन सा करेक्ट स्टेटमेंट है? B C F are cowards, B C और एफ कावर्ड्स है, क्या एफ कावर्ड है? नहीं है ना, तो ये स्टेटमेंट गलत। A E and F are fighters, A E F are fighters, जी हाँ, ये देखो A E and F are fighters, तो इसका आंसर क्या हो जाता है? बी हो जाता है, ठीक है। चलो आगे बढ़ते हैं, अगला सवाल। In an box of marble there are less three less white marbles than red ones and five more white marbles than the green ones. If there are total ten white marbles. देखो तीन, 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 तीन कंडीशंस है। क्या क्या कंडीशंस है? सबसे पहले रेड है, व्हाइट है और ग्रीन है, ठीक है। व्हाइट कितना है? दस है। रेड कितना है? रेड कितना है? व्हाइट प्लस थ्री, यहाँ पर लिखा है ना, रेड इज थ्री लेस, मतलब there are three less white marbles than red one, मतलब रेड कितना है? White plus three, white plus three that is thirteen, ten plus three is equal to thirteen. और ग्रीन कितना है? ग्रीन जो है वो फाइव लेस है, ग्रीन जो है वो फाइव लेस है। There are five more white marbles than green one, मतलब ग्रीन जो है वो व्हाइट मार्बल से पाँच लेस है, मतलब दस में से पाँच माइनस कर देंगे that is five, तो टोटल कितना हो गया? Thirteen plus ten plus five that is twenty seven. तो ट्वेंटी सेवन आपका, अ, sorry ten plus ten plus ten plus five is to twenty eight, तो आपका कितना आंसर हो जाएगा? वो, वो हो जाएगा ट्वेंटी एट, ठीक है, twenty eight. Last question, candidates in an competitive exam consist of sixty men and forty women. देखो सिक्सटी मेन है और फोर्टी वुमेन है, ठीक है, उसमें से सिक्सटी मेन में से सेवेंटी मेन जो है वो क्वालिफाई कर जाता है प्रीलिम्स, ठीक है, seventy mens qualifies the qualifying test, मतलब प्रीलिम्स पास कर जाता है, और एट्टी मेन ऐसे हैं जो मेंस पास कर जाते हैं। तो टोटल मेंस पास करने वाले मेन कितने हो जाएंगे? टोटल मेन कितने हैं? सिक्सटी मेन है, उसमें से सेवेंटी परसेंट मेन जो है वो प्री पास कर रहे हैं, प्री पास कर रहे हैं, ठीक है। अब इस ये जितने भी आ रहे हैं उसका एट्टी परसेंट मेन जो है, एट्टी परसेंट मेन जो है वो टोटल पास कर रहे हैं, ठीक है, जो मेंस तक पास कर रहे हैं। Same condition with women, women कितने हैं? वो फोर्टी है, वुमेन कितना है? वो है वुमेन है फोर्टी, और उसमें से कितना वुमेन प्री पास कर रही है? That is seventy five percent women जो है वो प्री पास कर रही है। और मेंस कितने पास कर रही हैं? वो सेवेंटी परसेंट वुमेन्स जो है वो मेंस पास कर रही हैं, ठीक है, सेवेंटी परसेंट वुमेन जो है मेन पास कर रही हैं। अब हमें बताना है कि क्या इसमें से कौन सा स्टेटमेंट करेक्ट हो सकता है? सबसे पहले इस, इन दोनों इक्वेशंस को सॉल्व कर लेते हैं, ठीक है। इन दोनों इक्वेशन को सॉल्व करने के बाद हमें पता चलता है कि इसको इक्वेशन को सॉल्व करने के बाद हमें पता चलता है कि 33 मेन जो है वो इस, अ, प्री पास कर लेते, मतलब मेंस पास कर लेते हैं, और इसको पास, इसको सॉल्व करने के बाद हमें ये पता चलता है कि 21 वुमेन्स जो है वो मेंस पास कर लेती हैं, ठीक है। अब ये पता, ये पता करना है success rate is higher for women, क्या success rate higher for women है? नहीं, ऐसा तो कहीं पे भी नहीं लिखा है, तो ये स्टेटमेंट बिल्कुल नहीं हो सकता। क्यों? क्योंकि देखो भाई 33 मेन पास कर रहे हैं और 21 वुमेन ही पास कर रही हैं, ठीक है। 40 में से 21 पास कर रही है और 60 में से 33 पास कर रहे हैं, तो अगर हम लोग 33 डिवाइडेड बाई 60 करते हैं और 21 डिवाइडेड बाई 40 करते हैं तो ऑब्वियस सी बात है कि ये वाला जो है वो ज़्यादा हो जाएगा, ठीक है। तो success rate is higher for women ऐसा कहीं पे नहीं है। Overall success is below 50%, नहीं भाई देखो थर्ट-, 60 का अगर बिलो 50 करेंगे तो कितना होगा, 30 से लेस होना चाहिए, लेकिन कितना पास हो रहा है, 33 पास हो रहा है, तो ये, ये मेन वाले में तो कंडीशन नहीं हो रहा है। और दूसरे वाले में 40, 40 का अगर 50% देखें तो 21, 20, तो 20 से ऊपर ही है 21, तो इसका मतलब ये भी है कि 50 से ऊपर ही सक्सेस रेशियो है, तो ये भी नहीं होगा। Both men clear, more men clear the exam than women. देखो भाई मेन कितने क्लियर कर रहे हैं, 33, वुमेन कितने कर रहे हैं, 21, तो मेन ज़्यादा कर रहे हैं कि वुमेन ज़्यादा कर रहे हैं? ऑब्वियस सी बात है कि मेन ज़्यादा कर रहे हैं, यहाँ 33 है और यहाँ 21 है, तो मेन ज़्यादा कर रहे हैं, तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, सी हो जाएगा। बात समझ में आई, ठीक है। इसी नोट पर हम लोगों ने 80 क्वेश्चंस टोटल सॉल्व कर लिए हैं। अब इसके बाद आपको ये देखना है कि 2015 के जो भी रीडिंग वाले क्वेश्चन है वो खुद से सॉल्व कर लेना। इसके अलावा 2015 हमारा लेक्चर टोटल खत्म हो चुका है। अब इसके बाद हम लोग 2016 करेंगे। अगर आपने अभी तक प्रीवियस लेक्चर्स नहीं देखा तो पहले जाकर आप उन्हें देखिए, और अगर अभी तक आपने इस चैनल को यहाँ तक आपने देखा है इस वीडियो को तो आपको ज़रूर अच्छा लगा होगा, और अगर अच्छा लगा है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर देना। इसी नोट पर थैंक यू, बाय।